जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फर्स्ट फेज का एग्जाम 17 तारीख से यानी 17 अगस्त से 25 अगस्त के होना है। प्यारे दोस्तों, आपको हम बता दें आपकी तैयारी को बेहतर कौन सी किताब कर सकती है। प्यारे दोस्तों, ये यूथ की पुरानी किताब है जिसका सॉल्यूशन हमने यूट्यूब में निःशुल्क पढ़ा दिया है, और ये यूथ, यूथ की नई किताब है जो कि अपडेटेड है। इसको हमने बाइलिंगुअल पढ़ाया हुआ है, यानी इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में। भाषा का क्या मतलब, क्वेश्चन हमारा बाइलिंगुअल रहेगा। इसके लिए आपको करना क्या है, प्रकाश अवस्थी ऐप को डाउनलोड करना है और नाम मात्र के शुल्क में, सिर्फ नाम मात्र के शुल्क में पूरी किताब का bilingual solution with PDF with extra lecture आपको मिल जाएगा। दोस्तों याद रहे, तैयारी अच्छी तब होती है जब आप किताबों को बेहतर पढ़ते हैं। ज्यादा शॉर्ट के चक्कर में पढ़िए, चीजों को बेहतर सीखिए। अब जिनका एग्जाम फेज 2, फेज 3, फेज 4, फेज 5 ऐसे जाएगा, उनके लिए बहुत बड़ा मौका है। तो आज ही डाउनलोड कीजिए प्रकाश अवस्थी ऐप और इस किताब के सॉल्यूशन को बाय करके पढ़ना चालू कर दीजिए हमारे द्वारा। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने, देखो इन जनरल हम ये चैप्टर आपको एवरेज के बाद पढ़ा रहे हैं, यानी आपको बहुत इजी वे में सीखना चाहिए। सर क्या मीन एज ए एवरेज ही होता है? यहां पर आपको अगर मीन कहा जा रहा है, मीन तो sigma F of X upon sigma F, यानी फ्रीक्वेंसी एफ को बोलते हैं, उसमें एक्स का multiply upon sigma F, sigma मतलब समेशन। बस इतना ही आज के सेशन में करना होगा, लेकिन हम आपको सिखाएंगे शॉर्टकट हर एक चीज का, मगर प्यार से। पहला क्वेश्चन जो कि आसान है, कहता है the mean of the values of this one with respective frequency of this one. अब हमें इसका आंसर निकालना है, सोचो कैसे किया जाए। The mean of this one और फ्रीक्वेंसी दिस वन, पहले समझो। जो पहले वैल्यू दी गई है वो एक्स आई की दी गई है, जो कि 1 2 3 4 एंड सो ऑन, कहां तक, एन तक। और जो दूसरी वैल्यू दी गई है वो एफ आई यानी फ्रीक्वेंसी की दी गई है, जो कि 1 2 3 4 एंड सो ऑन, ये भी एन तक।
दोस्तों अभी जैसा कि आपने देखा था कि हमने लिखा था Mean यानी माध्य बराबर sigma f of x upon sigma f ऐसे लिखा था, यानी इन दोनों का भरत मिलाप वन इंटू वन यानी एक्स एफ ऐसे निकालें तो वन इंटू वन वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर एंड सो ऑन एन का स्क्वायर। सिग्मा मतलब समेशन, अगर हम समेशन यानी सिग्मा निकालेंगे तो ये सब प्लस हो जाएंगे। और अभी हाल ही में आपने एवरेज पढ़ा है sum of first n sum of the square of first natural number, n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग। आपने वहां फॉर्मूला पढ़ा था n by six n plus one two n plus one, यानी इस पूरे समेशन का वैल्यू ये होगा। नीचे जो भाग दे रहे हैं सिग्मा एफ का भाग दे रहे हैं, यानी सिग्मा एफ तो नेचुरल नंबर का सम का फॉर्मूला आप जानते हो n by two n plus one होता। इससे ये गया, इससे ये गया, दो से ये तीन बार में गया, यानी आंसर आएगा two n plus one by three, ये इसका आंसर होगा। पहला क्वेश्चन एक प्यारा क्वेश्चन आपके सामने सॉल्व कराता हुआ। खुशी मिलेगी जब आप अंत तक पढ़ोगे, अभी आपको खुशी नहीं मिलेगी, अंत तक चीजों को सीखोगे तो आपको अच्छा लगेगा। पहले क्वेश्चन के बाद दूसरा क्वेश्चन कहते हैं यदि निम्नलिखित आंकड़े का माध्य पंद्रह है तो के का मान ज्ञात कीजिए। बड़े आराम से संयम के साथ आप सीखिएगा। निम्नलिखित आंकड़े का माध्य पंद्रह है तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखा जाए एफ ऑफ एक्स करोगे बच्चा, पहले समझो, हम आपको दो तरीके सिखाएंगे। पहला किताबी मेथड समझो। किताबी मेथड में हमें सिग्मा एफ ऑफ एक्स करना पड़ेगा और सिग्मा एफ से भाग देना पड़ेगा। पहले इसे समझ लो, छह पंचे तीस ऐसे, टेन के ऐसे, पंद्रह छक्का नब्बे ऐसे, बीस दसा दो सौ होगा और पच्चीस गुणे पांच एक सौ पच्चीस होगा। बोलो हाँ। एफ से भाग दोगे सिग्मा एफ तो छह दूनी बारह, बारह पांच सत्रह, दस सत्ताईस, यानी सत्ताईस प्लस के से भाग दोगे। इसका एवरेज हमें कह रहा है, एक तरीके से Mean कह रहा है पंद्रह आया। दोस्तों इस तरीके को समझना, ये बेसिक तरीका है। अब देखा जाए दो सौ नब्बे और तीस यानी ये हो गया तीन सौ बीस, दो सौ नब्बे तीस यानी तीन सौ बीस हो गया। एक सौ पैंतालीस जोड़ोगे तो चार सौ पैंतालीस ये ऐसे आया, प्लस टेन के आया, पंद्रह का गुणा सत्ताईस में तो पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, दस हासिल, पंद्रह दूनी तीस और दस चालीस, और ये पंद्रह के हो गया।
सावधान रहें, सतर्क रहें। ये इधर आया तो ये पांच के हो गया, ये इधर आया तो ये चालीस हो गया, यानी के बराबर आया आठ। हमसे कहता है के का मान बताइए, आठ इज द राइट आंसर। लेकिन प्यारे दोस्तों अगर आप ये तरीका लगाते हैं किताब वाला तो ये तो आसान वैल्यू है, इसको निकालने में आप सक्षम हो। अगर यही क्वेश्चन अभी थोड़ी देर में देखेंगे काफी बड़े बड़े होंगे, कहीं लिखा होगा सत्ताईस गुणे अट्ठाईस, कहीं लिखा होगा इकतीस गुणे सैंतीस, तो फिर पेपर में आप इंटू ही करते रह जाओगे, आपसे सॉल्व नहीं होगा। बात समझ में आए? यानी अब आपको पेशेंस रखना है और जो सिखाएं उसको मानना है, ठीक है, जो सिखाएं उसे मानना है, ये नहीं कि सर हम ना मनवे चाहे जो हो जाए, फिर कुछ नहीं हो सकता तुम्हारा। चीजों को बेहतर सीखिए हमारे साथ। एक चीज समझो, फ्रीक्वेंसी आपकी ये है, फ्रीक्वेंसी जो कि आपके सामने सिक्स के सिक्स टेन और फाइव ये है, और x की वैल्यू पांच, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस ये। अब आप प्रकाश कला को देखिए, प्रकाश कला क्या कहती है कि इसका Mean कितना है पंद्रह, तो पंद्रह यहां रख लो, पंद्रह यहां रख लो। पंद्रह से जब पांच को देखते हो, पंद्रह से पांच को देखते हो तो किसकी कमी लगती है, दस की, दस माइनस का। पंद्रह से पांच को देखते हो दस माइनस का, तो माइनस दस गुणे छह, पंद्रह से पांच देखोगे तो माइनस का दस, माइनस दस गुणे छह तो ये माइनस का साठ हो गया। पंद्रह से दस देखोगे तो माइनस का पांच आया, ये माइनस पांच का गुणा छह में करोगे तो माइनस का फाइव के आया। पंद्रह पंद्रह सेम सेम तो ये जीरो, कोई दिक्कत नहीं भाई, पंद्रह पंद्रह सेम सेम जीरो गुणे छह कोई फर्क नहीं पड़ता। पंद्रह से बीस देखोगे प्लस का पांच आया, ये पांच का गुणा दस में तो प्लस का पचास हो गया। पंद्रह से पच्चीस देखोगे तो प्लस का दस आएगा और इस दस का गुणा पांच में तो प्लस का पचास आएगा। बोलो हाँ। और अब आपको याद रखना है कि इस जो वैल्यू आई इसको सिर्फ जीरो के बराबर कर, सिर्फ यही लाइन आपको सॉल्व करना है, then you will get the right answer. बड़ा सा बड़ा क्वेश्चन एक लाइन में सॉल्व होगा। अभी ये आसान लग रहा है पर नहीं, भविष्य में ये कैलकुलेटिव है, पर ये अच्छा तरीका है। ये सौ ये साठ, तो यानी पांच के बराबर चालीस के और के बराबर आठ। किताब से हटकर ये तरीका है और हम इसी पर वर्क कराएंगे, अन्यथा पेपर में ये सॉल्व होने वाले नहीं है।
तो बच्चा ये इसका आंसर है। अब एक बच्चा कह रहा है सर बेसिक दिया करो, तुम हवन करो पहले घर में बैठ के, क्योंकि तुम्हें समझ में नहीं आएगा। अरे देवता बेसिक तो यही है ना, सिग्मा एफ एक्स, इन दोनों का गुणा का योग, इन दोनों के गुणे का योग, इन दोनों के गुणे का योग, ऐसे करके ऊपर जो ये लिखा, फिर सिग्मा एफ इसका योग बराबर पंद्रह, ये है बेसिक मेरे देवता। यानी ये बेसिक सोल्यूशन है और ये हाईटेक सोल्यूशन है, और सीखना पड़ेगा अगर सिलेक्शन चाहिए। टाइम पास के लिए बने रहिए दूसरों के पास, हमारे पास नहीं। क्वेश्चन नंबर तीन, फिर से सेम पैटर्न का जहरीला क्वेश्चन। अब ध्यान देना अपनी कला में, जी हाँ अपनी कला, अपनी कला यही दिखाएंगे। देखो इन जनरल जब आप किताब का सोल्यूशन देखोगे तो उनतीस गुणे चार जो आएगा, तीस गुणे तीन जो आएगा, इतना गुणे इतना जो आएगा, इतना, ऐसे एक कैलकुलेटिव हो जाएगा। चलो हम इसको लिख लिख के बताएंगे क्योंकि पेपर में भी आप उतना ही करोगे जो हम बता रहे हैं। देखो चार ऐसे लिखो, तीन ऐसे लिखो, थ्री के ऐसे लिखो, दो ऐसे लिखो, एक ऐसे लिखो, किसी को कोई आपत्ति नहीं। ये फ्रीक्वेंसी पहले लिख रहा हूं, फिर इसके बाद इसके नीचे उनतीस आया, ये तीस आया, ये तीस प्लस के, ये चौंतीस आया और ये बासठ। कुछ नहीं करेंगे। कहता निम्नलिखित तालिका में बारंबारता बटन दिया गया है जिसका समांतर माध्य तैंतीस है, यानी हमें अर्थमेटिक Mean 33 दिया गया। बढ़िया से देखना, तो यहां Mean दे दिया गया 33, ऐसे पकड़ लिया। देखा जाए तैंतीस उनतीस का जो डिफरेंस है, तैंतीस उनतीस का डिफरेंस है वो माइनस का चार है। मैं चलो यहां लिख देता हूं जिससे समझ में आए, माइनस का चार, तो चार गुणे माइनस चार माइनस का सोलह। तैंतीस और तीस का जो अंतर है वो माइनस का तीन है, माइनस तीन गुणे तीन माइनस का नौ। तैंतीस इसका अंतर, इसका अंतर, इसका अंतर, अब मेरी बात को सुनो, इसका तो तीस प्लस के में ये घटाया जा रहा है, यानी के माइनस थ्री का डिफरेंस आया, इसका गुणा इसमें करोगे, यानी प्लस थ्री के ऐसे लिखो और के माइनस थ्री लिख दो। तैंतीस का चौंतीस में तो प्लस का एक का अंतर आएगा, तैंतीस चौंतीस प्लस का एक, एक गुणे दो तो ये दो ही होगा। तैंतीस और बासठ का अंतर जो घटा के आ जाए बस वही चिपका दो, क्योंकि एक का गुणा होना है। बारह में से तीन गया नौ आया, पांच में से तीन गया उनतीस आया। बस एक्स्ट्रा काम आपको प्रकाश कला में करना है क्या, इसको जीरो के बराबर कर दो बस। बस ये लाइन जो सॉल्व होगी वही आंसर। आपके पेपर में क्षमता है तो इसको देखकर कर लो, वरना मैं लिख लिख के सिखा रहा हूं। हाँ ये आपको कहीं नहीं मिलेगा आप जो सोच रहे होंगे। ये माइनस का पच्चीस हो गया, ये इकतीस हो गया, तो प्लस का छह ये आया, प्लस का छह ये आया। इसको नहीं लेना है जो तुम सोच लो, ये तो वो था। ये लाइन बराबर जीरो के और ये थ्री के, K minus three is equal to zero, तीन से भाग दे दो, दो प्लस के स्क्वायर माइनस का three k is equal to zero, यानी के स्क्वायर माइनस का थ्री के प्लस का two is equal to zero. के दो रूट्स होंगे, माइनस प्लस तो प्लस प्लस होंगे, एक दो आएगा और एक एक आएगा। हमसे कहता भैया के के मानों का गुणनफल ज्ञात कीजिए, यानी two into one, two is the right answer. हल्के में मत लेना इन क्वेश्चनों को, अन्यथा आप स्वयं जिम्मेदार है। तो इसका आंसर आएगा। आपको बस ऐसे करोगे तो जल्दी हो जाएगा, अगर इंटू करके सॉल्व करोगे तो आपके साथ हो जाएगा खेला। कभी गलती से किताब खोल लेना और समझ जाना, ठीक है, क्लियर है? पहले बोलो हाँ। देखो इस पैटर्न के जितने आज के जितने क्वेश्चन आएंगे, पचास इक्यावन अभी कराने वाला हूं, जितने भी क्वेश्चन आएंगे उनका बेसिक जो बच्चा बोल रहा है, बेसिक बेसिक क्या होता है बच्चा, Mean बराबर sigma F X upon sigma F, बस यही बेसिक होता है। यानी कहने का सेंस ये है कि पांच गुणे छह, दस गुणे के, पंद्रह गुणे छह, बीस गुणे दस, पच्चीस गुणे पांच, इसका योग करोगे और जो सिग्मा एफ है इस लाइन का योग सत्ताईस प्लस के बराबर पंद्रह, बस इसमें जूझ जाना, के का जो मान आए वही आंसर, यही इसका बेसिक होता है और कोई बेसिक नहीं। किताब भी खुला करो, ये आपको हाईटेक सिखा रहे हैं, थोड़ा सा आपको बड़ा लग रहा होगा क्योंकि हम ये चीज यहां लिख रहे हैं, पेपर में हम खेल जाएंगे, ये याद रखना। तो देखते जाओ कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे। अब जैसे ये क्वेश्चन आया, पहले समझो। अब देखो यहां थोड़ा थोड़ा खेलना हम लोग चालू करेंगे। कहता है नीचे दिए गए बटन का माध्य छब्बीस है, के का मान ज्ञात करो। अब देखो यहां प्रकाश कला सीख रहे हो तो आप बादशाह हो। पहले जीरो और दस तो ये पांच काउंट होता है, दस और बीस तो ये पंद्रह, क्योंकि मिड वैल्यू लेते हैं, बीस और तीस तो ये पच्चीस आएगा, तीस चालीस तो पैंतीस, अरे सत्तर का आधा पैंतीस और इसका आधा पैंतालीस। अब एक बात को समझो, चलो मैं लिख देता हूं। हम लोग पहले फ्रीक्वेंसी जब हम लोग कर रहे हैं आठ दस के छह बारह पहले लिखते हैं, और जो ये यही है हमारा एक्स है, पांच पंद्रह पच्चीस पैंतीस पैंतालीस लिख रहे हैं। अब देखना अपनी कला, सारा खेल कला है। कहता माध्य छब्बीस है, इसका जो माध्य है वो छब्बीस है, तो हमने छब्बीस ऐसे लिख लिया। छब्बीस से पांच को देखा, छब्बीस से पांच तो ये माइनस का इक्कीस, माइनस इक्कीस और गुणे आठ माइनस का एक सौ अड़सठ हो गया। छब्बीस से पंद्रह को देखा, छब्बीस से पंद्रह तो माइनस का ग्यारह, माइनस ग्यारह दस से एक सौ दस हो गया।
26 से 25 देखा तो माइनस का 1, माइनस वन इंटू के माइनस का के हो गया। 26 से 35 देखा तो प्लस का 9 आएगा, 9 गुणे 6 तो प्लस का 54 हो गया। बात समझ में आ रही है। 26 से 45 देखा तो 26 से 45 19 आएगा प्लस का, 19 गुणे 12 यानी 12 नौ या 108 और 12 और 10 22, 228, और ये बराबर किसके कर देंगे, जीरो के। बस इसको सॉल्व कर डाला, then you will get the right answer. अब सर कैसे करेंगे, बस यही सॉल्व करना है मेरे भाई, और कुछ नहीं करना। ठीक हो, हमका के चाहिए, हमका के चाहिए तो के को उधर ले गए, हाँ इधर ले आए। अब 228 ये 8 4 12 5 7 7 5 2 7 1 8, 282 ये हो गया, इसको जोड़ लो 278 हो गया। इसका जो अंतर आया वही के आएगा 4 के। यही इसका आंसर है। इस कला को सीखो, खुशी मिलेगी एग्जाम में, ठीक है। बढ़िया कला है, देखो हमसे पहले बच्चों के आंसर आ रहे, ठीक है। तो याद रहे कि हम ऐसे ही लेंगे, ठीक है। तो ये एक बढ़िया क्वेश्चन है, इस साल एनटीपीसी ने इस पैटर्न के क्वेश्चन भर भर के पूछे हैं, इसीलिए हम एवरेज के बाद ये चैप्टर पढ़ा रहे हैं जिससे आप बादशाह बने। जी हाँ, क्या बने, बादशाह। अब जैसे यहां पर क्वेश्चन है, कहता find the mean height of a person from the following data, from the following data. आप दिमाग लगा लो, दिमाग लगा लो। देखो ये हमारा एक्स कहलाएगा, अब हम सब में दिमाग बताएंगे, और ये फ्रीक्वेंसी कहलाएगा। बोलो हाँ, एक तरीके से आपको जो दिया गया है वो 3 4 5 6 2 दिया गया। यहां हाइट 120 कह रहा है, 130 कह रहा है, 140 कह रहा है, 150 कह रहा है, 160, और हमसे कहता है कि प्रभु क्या बताओ, माध्य ऊंचाई बताओ। अब देखो अपना टारगेट क्या, अपना टारगेट इनमें से कोई भी एक ऊंचाई मान लो, मान लो हमने 140 ले ली, मान लो हमने 140 ले ली। अब भले आंसर ये निकला है वो बात की बात है, पर हमने 140 मान लिया। अगर हमने 140 माना है तो उससे ये कितना कम, 20, बोलो हाँ, तो 20 गुणे 3 माइनस का 60 हो गया। इससे कितना कम, माइनस का 10, 10 गुणे 4 माइनस का 40। अब ये तो सेम ही है तो इसको हटा दो, इधर आओगे 10 ज्यादा, 10 गुणे।
छह तो प्लस का साठ हो गया। इससे कितना ज्यादा, बीस ज्यादा, बीस, बीस गुणे दो तो प्लस का चालीस। अब गौर से देखो, ये भी सौ माइनस का, ये भी सौ प्लस का, इनका हैप्पी बर्थडे कर दो, एक सौ चालीस इज द राइट आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर एक सौ चालीस आएगा। अगर किसी को लगता है कि सर हम बेसिक से करना चाहते हैं, वो क्या करे, वो पहले क्या करे, इन सबका गुणा करके, ऐसे गुणा करके पहले जोड़ ले, फिर इसके योग से भाग दे दे, जो भी आएगा वो आंसर। समझ गए। अब यहां हमने एक सौ चालीस ले लिया है तो कोई दिक्कत नहीं, आपकी इच्छा नहीं है एक सौ चालीस तो एक सौ पचास लेकर कर लेना, एक सौ पचास नहीं तो एक सौ तीस लेके कर लेना। अभी कई बार अलग अलग होगा, अब वहां जो माना है वही आंसर आ गया तो कुदरत की माया है। बढ़िया से सीखिए, बढ़िया से हर चीज आप लोग जान जाएंगे। बोलो हाँ, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे दोस्तों, कहता है पच्चीस प्रेक्षणों का माध्य छत्तीस है, यदि पहले तेरह प्रेक्षणों का माध्य बत्तीस है, अंतिम तेरह का माध्य चालीस है, तो तेरहवां क्या? देखो कल ही बताया था, same question as a average में भी सॉल्व होगा, सेम क्वेश्चन समझो। यहां पच्चीस है और ये तेरह तेरह है, पहले बोलो हाँ, तो तेरह दूनी छब्बीस ज्यादा होता है, तो पहले तेरह वाला लो, तेरह का बत्तीस आया, तेरह का चालीस आया और यहां पच्चीस का छत्तीस आ रहा है। आप पहले अगर बेसिक से लगाना चाहते हो तो क्या करो, बेसिक वालों नियम यही है, बत्तीस गुणे तेरह, तेरह गुणे चालीस माइनस पच्चीस गुणे छत्तीस। सभी के यूनिट प्लेस अलग है तो शॉर्टकट है ही, तीन दूना छह, यहां से जीरो और ये छह पंचे ये भी जीरो, यानी यूनिट प्लेस में छह आया। यूनिट प्लेस में अगर छह आया, thirty six is the right answer. पहली बात तो ये हो गई, छत्तीस इसका सही आंसर होगा। आप ऐसे करना चाहो बेसिक से, अगर हाईटेक जाते हो, हाईटेक में हमने बताया कि छत्तीस एज ए मान लो कि छत्तीस है, जब छत्तीस माना तो इधर वाले में आए तो सभी के चार कम, छत्तीस से चार कम तो तेरह चौको बावन माइनस का बावन, इधर वाले में आए तो चार ज्यादा, तेरह चौको बावन प्लस का बावन, इसका इसका happy birthday, thirty six is the right answer. कल की क्लास में पांच सात क्वेश्चन सेम पैटर्न के कराए थे। क्लियर है? चीजों को समझो बहुत अच्छे से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन सभी लोग सॉल्व कीजिए, खुशी मिलेगा, खुशी मिलेगा।
कहता है यदि 10, 4, 1, 15, 15, x 12 और 14 का मान 10 है, x का मान ज्ञात कीजिए, यही बोल रहा है। अब देखो इसमें कह दो कोई रॉकेट साइंस बनाओ, कोई साइंस की जरूरत नहीं है, आप सभी को जोड़ो और भाग दो, सीधी सी बात है। देखो पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिहाई पैंतालीस, बोलो हाँ, पैंतालीस, चलो साठ मान लो, इकसठ, साठ, एक कम साठ, इकहत्तर, इसका योग आएगा x प्लस इकहत्तर, सेवेंटी वन। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, दस में आठ का गुणा कर लो अस्सी, यानी x बराबर किसके, नौ के। यही इसका आंसर है। The right answer of this question, question number seven का आंसर नाइन आएगा। कलाओं को सीखो, कलाओं को, क्योंकि हमेशा याद रखो कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा। कहता है किसी परीक्षा में, अब देखो लेटेस्ट क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में एक क्लास के छात्रों द्वारा प्राप्त अंक दिए गए, कितने छात्रों के अंक क्लास के औसत अंक की सीमा प्लस माइनस दो के अंदर रहे। एक चीज समझो, औसत प्लस माइनस दो से अंदर रहे, या तो दो जोड़ो या घटाओ, वो भी कितने छात्र हैं, यानी अच्छा क्वेश्चन है, सारे अच्छे हैं दोस्तों। पहले तो इसका औसत निकालना पड़ेगा, क्योंकि कोई और चारा ही नहीं है और कोई शॉर्टकट भी नहीं है, सीधी सी बात है। हाँ, अंधी मरवा दे बात अलग है। देखो जोड़ना सीखते हैं मेरे भाई, जोड़ना सीखते हैं। ये पचास हुआ, ये चालीस हुआ, पचास चालीस नब्बे, पचास चालीस नब्बे, नब्बे चालीस एक सौ तीस, देखो एक सौ तीस और अड़तीस, एक सौ सत्तर में दो कम कर दो, एक सौ अड़सठ आया। इन सबका योग एक सौ अड़सठ आया। तीन तीन छह दो आठ, आठ से भाग दोगे, यानी इसका एवरेज एक तरीके से या तो मीन बोल लो या तो एवरेज बोल लो, वो 21 आ गया। मीन या एवरेज यहां 21 आ गया। अब कह रहा प्लस दो माइनस दो, अगर मैं प्लस का दो करता हूं तो तेईस होता है, माइनस का दो करता हूं उनतीस, बस यही संख्या हो सकती है। इक्कीस तो पहले से हमारे पास है, प्लस दो किया तो तेईस आया, माइनस दो किया तो उन्नीस आया, यानी तीन संख्या होंगी, एक दो तीन, इसका आंसर थ्री होगा। The right answer of this question three होगा। समझ रहे हैं ना? बोलो बोलो, तीन इसका आंसर होगा। प्यारे दोस्तों सेशन को अच्छे से पढ़िए, पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए।
कहता है भैया इसका माध्य क्या होगा, इसका माध्य क्या होगा। अब देखो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं, जितना आप मानोगे उससे पहले हो जाएगा। कैसे कर लो, एक दो तीन चार पांच, यानी फाइव एक्स ऐसे लिख लो। फिर उसके बाद देखो ये हो जाएगा 84 यानी चौरासी हो जाएगा, पांच जोड़ोगे चौरासी पांच एटी नाइन हो गया, 89 और 3, 89 और 3 92 में 2 लेस करोगे तो 90 आ जाएगा, 90 आ जाएगा। कितने लोग हैं, शायद पांच ही हैं, पांच से भाग दे दो, यही इसका आंसर होगा x प्लस अठारह, यही उत्तर हमारा। ठीक है, x plus eighteen is the right answer. कहता है दिए गए मानों के समुच्चय का माध्य क्या होगा। कोई रॉकेट साइंस नहीं इसमें भी, सभी को जोड़ो, पांच से भाग निकालो, सीधी सी बात। पांच तीन आठ चार बारह तेरह चौदह चौदह दो सोलह, हासिल एक, दस अठारह छह चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, उनतीस और दो इकतीस। कितने लोग हैं, पांच। मेरे मासूम से दोस्तों, पांच से भाग दो या नीचे दो का गुणा करो, ऊपर दो का करो, फिर दस से भाग दे दो, तो ये 632 हो जाएगा, 10 से भाग दोगे 6.32 आ जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर 6.32 होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है कि नहीं? चलिए बहुत अच्छे सीखिए, हर एक चीज को सीखिए। क्वेश्चन नंबर 10 के बाद क्वेश्चन नंबर 11 कहता है the arithmetic mean of this one, इसका माध्य निकालना है। देखो तरीका तो यही कहता है कि सबको जोड़ो और भाग दे दो, साफ सुथरी बात। वैसे तो आपको यही अपनाना चाहिए, हाँ यही अपनाना चाहिए। चार नौ तेरह, चार नौ तेरह, तेरह पांच अठारह, अठारह सात पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन इकतीस, इकतीस और छह सैंतीस, तीन हासिल। फिर देखो तीन पांच आठ, आठ पांच तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह पांच बाईस, बाईस पांच सत्ताईस, सत्ताईस चार इकतीस, इकतीस इकतीस और नौ चालीस, तीन तिरालीस, पांच पांच दस, दस से भाग दोगे 43.7 आएगा, 43.7 आएगा इसका आंसर। ये एक तरीका हो गया, नो डाउट ये तरीका ही बेस्ट है इसमें, जितना आप स्पीड से कर लो। भाई दूसरा तरीका है, दूसरा तरीका तब लगा पाओगे जब आपको मेहनत करना पड़ेगा। मेहनत कैसे? आपको सारा लिखना पड़ेगा, फिर घटाना पड़ेगा, उतनी देर में छूट जाएगा। यानी दूसरा तरीका कौन वाला?
ऐसा वाला तरीका तो जहां जरूरत है वहां लगाया जाता है। अब ये नहीं कि सब में झोंक दो, इसीलिए कॉन्सेप्ट को सीखोगे तो ही पेपर में खुशी मिलती है। दोस्तों कमेंट पे चर्चाएं बाद में होंगी, पहले पढ़ लिया जाएगा। हर बच्चे की एक उम्मीद होती है हमसे, अभी सिर्फ पढ़ा जाएगा। कहता है एक्स प्रेक्षणों का समांतर माध्य एम है, यदि दो प्रेक्षण जीरो और एक्स एम, देखो एक्स प्रेक्षणों का समांतर माध्य एम है, मतलब एक्स लोग ये समझ लो इनका एवरेज एक तरीके से एम है। अगर हम टोटल करें तो एक्स एम हो गया। जीरो और एम को इसके साथ इंक्लूड कर दो, जीरो और एम को इसके साथ इंक्लूड कर दो, तो नया माध्य क्या होगा? तो पहले एक्स लोग थे, अब दो लोग और इंक्लूड हो गए, तो अब नीचे हो गए एक्स प्लस टू लोग। भाई जीरो और एम को इंक्लूड किया, ऊपर से एम कॉमन लोगे यानी एक्स प्लस वन हो गया और नीचे हो गया एक्स प्लस टू। यही इसका आंसर है। एम ब्रैकेट में एक्स प्लस वन और अपॉन में x plus two is the right answer. कहता है निम्नलिखित आंकड़े का माध्य ज्ञात करें, निम्नलिखित आंकड़े का माध्य ज्ञात करें। अब देखो ये क्वेश्चन क्यों टफ है, पहले मेरी बात को समझो, किसी से नहीं बनना पेपर में। सर ऐसा कह रहे हो, हाँ, अब इसमें क्या आप लोग कर पाओगे? उन्नीस गुणे तेरह, इक्कीस गुणे पंद्रह, फिर ये गुणे ये गुणे, फिर ये गुणे, फिर ये गुणे, फिर ये गुणे, फिर जोड़ो, फिर भाग दो, तब तक तुम्हारा पेपर छूट जाएगा। सीधी सी बात, हम हो चाहे आप हो। इसीलिए यहां से डेवलप हुआ, समाज ने ढूंढा कि Prakash Sir कैसे बताएंगे ऐसे क्वेश्चनों को। शुरुआत के कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम लिखकर ही सिखाएंगे आपको। हमने पहले बताया कि पहले हम फ्रीक्वेंसी को लिखते हैं, तेरह, पंद्रह, सोलह, अठारह, सोलह, पंद्रह, तेरह। फिर उसके बाद हम एक्स को लिखते हैं उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस और इकतीस। फिर उसके बाद हम कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करते, अपने मन से कोई एक वैल्यू डिसाइड कर लेते। जो ये, ये वाली है उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस, इकतीस में अपने मन से कोई एक वैल्यू डिसाइड कर लेते हैं। मान लो मैंने वैल्यू भाई तीन इत्थे तीन इत्थे तो पच्चीस को मान लिया, नहीं समझे। अब ये नहीं कि मालूम चला पच्चीस है या आंसर आ गया सर आपने तो जानबूझ के, भाई तीन लोग इधर हैं तीन इधर हैं, तो हमने इसको मान लिया, माना कि एवरेज पच्चीस है, ये मान लिया, माना कि एवरेज क्या है पच्चीस है। बात को समझना, जो कल को कह दो वाई दिस कोलावरी। अब दिमाग लगवाते हैं, भाई तीन इत्थे तीन इत्थे इसलिए मान लिया, सही रहेगा। अब 25 से 19 कितना कम, माइनस का 6, 25 से 19 6 कम, तेरह छंग अठहत्तर यानी माइनस का 78 लिखा। 25 से 21 कितना कम, 4, 15 चौकू 60 चिपका दिया। 25 से 23 कितना कम, 2, तेईस दूना, ए, सोलह दूनी बत्तीस चिपका दिया। 25 से 27 कितना ज्यादा, 2, 32 आ गया प्लस का। 25 से 29 4 ज्यादा, 15 चौकू 60 आ गया। 25 से 31 6 लियो, ये तो वही हो जाएगा, ये भी 78 आ गया। अब देखो जो चीज इत्थे लिखी है वही चीज उत्थे हो गई, यानी इन समाज को जोड़ने पर हमें क्या प्राप्त हुआ, जोड़ने में हमें 0 प्राप्त हुआ, यानी इसका आंसर 25 आएगा। दिस इज द प्रकाश कला। कैसा लगा कमेंट करके बताइए। 25 इज द राइट आंसर। Clear है? तो यही एक one of the best method है। और जो बच्चे कैलकुलेशन में माहिर है, अपने आप को भगवान समझते हैं कैलकुलेशन में, तो उन्नीस गुणे तेरह, इक्कीस गुणे पंद्रह, तेईस गुणे सोलह, ये सब करने में, फिर जोड़ने में भी, भाग देने में, पेपर में हाथ कांपेंगे। अभी करना आसान है, बोलना भी आसान, जब ये हाथ कांपेंगे या पसीना छूटेगा तब समझ में। और यहां पर कुछ नहीं, चार <laughs> छह माइनस चार माइनस दो, बस इतना, यानी कैलकुलेशन से बचना, बाकी जैसी आपकी श्रद्धा, ठीक है। हाथ कांपते हैं। अब देखो हर तरीके के जहर को, अब देखो इस पैटर्न के इसने भर भर के 15 ठो क्वेश्चन पूछ दिए हैं, 15 को हम शॉर्टकट में बताएंगे। अब देखो जैसे यही क्वेश्चन है तो पहले हम एफ लिखते हैं, आदत डलवा रहे हैं क्योंकि पेपर में आप लिखोगे ही, बिना उसके किए काम ही नहीं चलेगा। 3 5 7 9 11 13, ऐसे तेजी से लिख लो, तेजी से लिख लो। ये कहता है कि प्रभु इसका जो Mean है 8 है, खुल के कह रहा है कि इसका माध्य 8 है, चुपचाप 8 भैया को यहां बैठा लो, तो ठीक है। 8 से 3 कितना कम, 5, 6 पंचे 30 जो कि माइनस का। 8 से 5 कितना कम, 3, 8 त्रिका 24 माइनस का। 8 से 7 कितना कम, 1 माइनस का 15। 8 से 9 कितना ज्यादा, 1 ज्यादा, 1 गुणे पी यानी पी फॉर प्रकाश। 8 से कितना ज्यादा, 3, 8 त्रिका 24 प्लस का 24। 8 से कितना ज्यादा तो 5 ज्यादा, 5 चौका 20। और देवताओं बस इसको 0 के बराबर करके सॉल्व कर लो। सर कैसे करेंगे? अरे हैप्पी बर्थडे करेंगे, हैप्पी बर्थडे करेंगे। और साफ साफ दिख रहा है कि 30 15 45, 20 घटाओगे तो 25 आएगा।
यही इसका आंसर है। P is equal to 25, P is equal to 25 is the right answer. समझ गए ना? हाथ कांपते हैं पेपर में, ये तरीका सीखो, समझे कि नहीं? क्लियर है? बढ़िया तरीका है मेरे भाई, बढ़िया तरीका है भाई। जनरली बच्चा क्या करेगा भाई, किताब खोलेगा, छत्तीस अठारह आठ पांच चालीस पंद्रह गुणे सात नौ इतना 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 भाग बराबर आठ, यही तो करेगा। चलो इस क्वेश्चन में उसको सुकून मिल गया। क्या ये क्वेश्चन ऐसे करके दिखा पाएगा? नहीं, अभी बड़ा बड़ा क्वेश्चन आएगा, जहर आएगा, कोबरा नाग जिसे कहते हैं। बार बार सिखा रहे, कैसे नहीं सीखोगे तुम? आए कैसे नहीं सीखोगे? अब तुम्हारे पास टाइम है तो तुम ऐसे गुणा कर लो, ऐसे करके। पर अगर तुम सीखना चाहते हो प्रकाश कला तो सीखो, कौन मना कर रहा है भाई? चार आठ चौदह ग्यारह तीन ऐसे लिखो, ये एफ हो गया, पहले बोलो हाँ। एक्स जो कि पांच छह सात आठ नौ, पेपर में क्वेश्चन तो नोट करोगे करोगे इस पैटर्न का जब भी आएगा वो तो फिक्स है। कहता प्रभु आंसर बताओ, ये ऑप्शन में देख लो, ऑप्शन में आप कुछ मान लो, मान लो हमने पहला ऑप्शन देखा तो इस आठ को मान लिया, पहला ऑप्शन देखा आठ को मान लिया। वैसे तो हम होते तो हम तो सात ही को मानते, क्यों? सात बीच में आ रहा है, यानी दो इत्थे आएंगे दो उत्थे आएंगे, चलो सात ही को मानेंगे भाई, ये तो नियम है। सात मान लिया हमने, माना कि एवरेज सात है, सात से पांच कितना कम, दो, पांच दुना चार दुना आठ, यानी माइनस का आठ हो गया। सात से ये कितना कम, एक गया, बोलो बोलो बोलो, माइनस का आठ हो गया। सात से ये कितना ज्यादा, एक, तो ये प्लस का ग्यारह हो गया। सात से ये कितना, नौ कितना ज्यादा, दो, प्लस का छह हो गया। इसको जीरो के बराबर नहीं करना, ये जो वैल्यू लाओगे तो वहां लाओगे, कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा। अभी ये वाला होगा यहां पर, तो ये हो गया सत्रह और ये हो गया सोलह, यानी एक बचा, यानी एक बचा, एक एक्स्ट्रा हुआ, एक एक्स्ट्रा हुआ, और ये बटेगा किसमें, एफ की वैल्यू को जोड़ो, आठ चार बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह पच्चीस चालीस, यानी एक बटा चालीस, यानी सात प्लस समथिंग, सात प्लस समथिंग में ये आंसर आएगा और कोई नहीं, यानी 7.025 is the right answer of this question. ठीक है भाई, सात दशमलव समथिंग एक ही ऑप्शन आएगा। तो यही इसका एक प्यारा सोल्यूशन है। भैया लाइक शेयर कौन करेगा, पड़ोसी।
बढ़िया क्वेश्चन है भैया, पंद्रह ठो पेपर में पूछे जा चुके, अभी हम पचास ठो कराएंगे, कब सीखोगे? देखो सबसे खतरनाक मीन, Median आसान होगा, Mode उससे भी आसान होगा। उसके बाद दूसरी चीजें, तो सारा खेल पहले Mean निकालना सीख लो, जो कि एक्सपर्ट का तरीका है। क्लियर है? बोलो हाँ। पंद्रह के बाद सोलह नंबर तरीका देखना। अब ये जहर है, जहर करके देखो पेपर में समझ में आएगा जहर को, ठीक है। अब यहां पर जो वैल्यू भी दे दी है वो भी जहर दे दी है, कह रहा बारह दशमलव पांच आठ लो, ठीक है। अब तो ये खेल गया हमारे साथ। अब यहां आपको बेसिक से करना पड़ेगा। सर बेसिक से क्यों हम नहीं करेंगे, करना पड़ेगा मेरे भाई। अब देखो अगर हम बारह दशमलव पांच आठ ऐसे करके जो अभी बता रहे थे शॉर्टकट, अगर हम वो लगाएंगे इस क्वेश्चन में, एक पॉइंट की वैल्यू जनरेट होगी, वो और सिर का दर्द करेगी। ये क्वेश्चन आपको बेसिक से करना पड़ेगा, ठीक है। देखो कई जगह हमें समझना पड़ता है। अब बारह दशमलव पांच आठ आया, अगर हम यही मान के चलेंगे तो अब हमारे साथ खेला हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। अब बेसिक करो। बेसिक क्या बताया था? बेसिक का रूल यही है हमारा, sigma F of X upon sigma F. आंख बंद करके बस जूझना होता है। कैसे? पांच दूना दस, आठ पांच चालीस, अस्सी, बाईस, बारह दूनी चौबीस, दो हासिल, और चौबीस और दो छब्बीस, ये सेवन पी हो गया, ये अस्सी हो गया, ये पचास। बस इसको जोड़ लो, जोड़ने का भी समझ लो, जोड़ने का भी, ये पचास पचास सौ, अस्सी अस्सी एक सौ साठ, तो सौ और एक सौ साठ होता है दो सौ साठ, सौ और एक सौ साठ दो सौ साठ, दो सौ साठ इसमें जोड़ते हुए लिख लो, तो चार ऐसे लिखोगे, छह दूनी बारह, पांच सौ चौबीस ऐसे, बगल में सेवन पी बैठा हुआ है। कितने लोग हैं, फ्रीक्वेंसी जोड़ा जाता है, बाईस, पांच दो सात आठ पंद्रह, पंद्रह पंद्रह और सात बाईस, पंद्रह सात बाईस दूना चवालीस, चवालीस और छह पचास, टोटल पचास लोग हैं। डिवाइड बाय पचास बराबर किसके, बारह पॉइंट फाइव एट के। बात समझ में आई? दस चालीस अस्सी दो सौ चौसठ सेवन पी अस्सी पचास को हमने जोड़ा है। सोलह नंबर में हमें बेसिक पे जाना पड़ रहा है, मजबूरी है, ये बात याद रखिएगा। अब कर लो मेरे भाई, 524 प्लस सेवन पी ऐसे, ये छह सौ अट्ठाईस।
छह सौ उनतीस आ गया, सेवन पी, नौ में से चार गया पांच आया, दो में से दो गया जीरो आया, एक सौ पांच, यानी पी बराबर पंद्रह। तो इसका आंसर पंद्रह आएगा। ये आपका बेसिक पैटर्न पे ही बनेगा। क्लियर है? बोलो हाँ। चलिए तो दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, उसे समझना चाहिए। Right answer of this question 15 आएगा, बिल्कुल एग्जैक्ट आएगा, अप्रोक्स में नहीं, एग्जैक्ट आएगा। 15 इज द राइट आंसर। ठोको लाइक, बोलो हाँ। अब जैसे ये क्वेश्चन है, एक क्लास के छात्रों द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का अंक गणितीय माध्य 58 है, यानी ओवरऑल एवरेज जो कह रहा है कि प्रभु ओवरऑल एवरेज जो है वो 58 है। कहता उनमें से 20% का 60 है, अच्छा 20% का 60 है, फिर उसके बाद 30% का माध्य 40 है, टोटल 100% होता है, 20 30 तो बचा 50% का कितना, यही हमसे पूछ रहा है। और देवताओं अब देखो, देखो ये हटा दो, ये हटा दो, ये हटा दो, ये रेशियो 2 का हो गया, ये 3 का हो गया, ये 5 का हो गया। 2 का गुणा इसमें 120, 40 त्याएं 120, 5x यानी 5x हो गया, 5 3 8 2 10, 10 का गुणा अट्ठावन में कर दो 580, 5x बराबर 580 में 240 घटा दो तो 340 ही बचेगा। x बराबर किसकी, चौंतीस दूना अड़सठ, 68 के आएगा। तो जो बाकी का हमसे पूछा गया उसका आंसर 68 आएगा। सारे तरीके किताब से हटकर। खुशी मिली कि नहीं मिली, पहले बोलो हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे दोस्तों, कहता है भैया x comma x plus three, x plus five, x plus eight, x plus nine का माध्य 9 है, अंतिम 3 प्रेक्षण का माध्य क्या होगा। अब देखो अंतिम 3 का हमसे माध्य चाह रहा है, पहले समझो। तो यहां पर देखा जाए मेरे प्यारे दोस्तों, 1 2 3 4 5, यानी ये हो गया फाइव एक्स हो गया, 9 8 17, 17 5 22, 22 3 25, पहले बोलो हाँ। टोटल 3 2 5 यानी 5 से भाग दोगे जो कि माध्य 9 के बराबर, 9 पना 45, 45 में 25 जाएगा, 45 में 25 जाएगा तो 20 आया, यानी x बराबर 4 आएगा। हमसे कहता है कि प्रभु अंतिम 3 का माध्य बताओ, अंतिम 3 का माध्य, तो x x x three x हो गया, और 8 5 13, 13 9 22, तेरह नौ बाईस, और इसका माध्य यानी तीन से भाग देना होगा, यही हमसे चाहता है। और हम x की वैल्यू जानते हैं चार है, तो चार तिहाई बारह, बारह बाईस कितना चौंतीस, चौंतीस बटा तीन इसका आंसर आएगा। Thirty four by three is the right answer. Clear है? बोलो हाँ। इस क्वेश्चन का आंसर मेरे प्यारे दोस्तों यही आएगा, सभी लोग बोलो हाँ। अट्ठारह का आंसर आपके सामने चौंतीस बटा तीन। एक प्यारा खतरनाक क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। देखो सेम पैटर्न का क्वेश्चन ही पेपर 2021 में 15 बार पूछा है, 15 बार, एक दो बार नहीं, 15 बार पूछा गया। यानी ऐसे क्वेश्चनों को आपको सीखना चाहिए, बोलो हाँ, ठीक है। तो देखो यहां पर जो मिसिंग है उसे फ्रीक्वेंसी शब्द का प्रयोग कह रहा है, यानी जो नंबर ऑफ शॉप्स हैं यही हमारा फ्रीक्वेंसी है। हम अपने शॉर्टकट वाले में जाएंगे, बारह, अठारह, सत्ताईस, एक्स, सत्रह, छह, और यहां पर सभी जानते हैं कि इनके योग का आधा, ये एक्स एक तरीके से जीरो दस का योग दस से होता है उसका आधा भी समझ गया, फिर पंद्रह होगा, पांच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन। अब हमसे कह रहा है कि प्रभु इसका माध्य क्या है, अट्ठाईस है। तरीका देखना, माध्य क्या है, अट्ठाईस है। अब दिमाग लगाओ ये कितना कम, तो अट्ठाईस से पांच तेईस कम है। ये बारह का गुणा करो, बारह तिहाई छत्तीस, तीन हासिल, चौबीस तीन दो सौ छिहत्तर। अट्ठाईस से पंद्रह, अट्ठाईस से पंद्रह तेरह कम है, अट्ठाईस से पंद्रह तेरह कम है, पहले बोलो हाँ। तो अट्ठाईस से पंद्रह जब तेरह कम है प्यारे दोस्तों, अट्ठाईस से पंद्रह तेरह कम है तो गुणा कर लो, अठारह तिहाई चौवन, पांच हासिल, और अट्ठारह और पांच तेईस हो जाएगा। अट्ठाईस से सत्ताईस एक कम है, एक और पच्चीस तो माइनस का पच्चीस हो जाएगा। अट्ठाईस से पैंतीस, अट्ठाईस से पैंतीस कितना ज्यादा है, सात, सात एक्स हो जाएगा। अट्ठाईस से पैंतालीस सत्रह, सत्रह गुणे सत्रह प्लस का टू एटी नाइन हो जाएगा। अट्ठाईस से पचपन सत्ताईस, सत्ताईस गुणे छह करना होगा तो सात छंग बयालीस, चार हासिल, छह दूनी बारह, चार सोलह, एक सौ बासठ, इसको बराबर जीरो। यानी जो ये लाइन लिखी है आपके सामने, जो ये लाइन लिखी है माइनस का दो छिहत्तर, दो चौंतीस, इक्यासी।
यहां हल्का सा मिस्टेक हुआ है, ये इक्यासी, ठीक है, इक्यासी प्लस का सात x plus two eighty nine one sixty two. बस इसको सॉल्व करोगे, जो एक्स आएगा वही आंसर। सर इसको कैसे सॉल्व करें, करना तो होगा ही होगा। देखो ये तीनों निगेटिव है, सात एक्स ऐसे रखो, कोई दिक्कत नहीं, इसको जोड़ लो, नौ दो ग्यारह हासिल एक, आठ छः पंद्रह चौदह एक पंद्रह हासिल एक, दो तीन चार, चार सौ इक्यावन हो गया। इधर आ जाओ, छः चार दस और एक ग्यारह हासिल एक, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह सात अठारह एक उन्नीस हासिल एक, दो दूना चार, दोस्तों एक सेकंड रुकना, मैं बिल्कुल सही करूंगा, चिंता मत कीजिएगा। एक मिस्टेक हो गई थी ना इक्यासी की, वहीं से सब खेला हो गया मेरे से, समझो। सात एक्स ऐसे लिखा, नौ दो ग्यारह एक आठ छः पंद्रह पाँच आठ तीन आठ तीन ग्यारह ग्यारह सात बारह एक हासिल एक, ये आएगा बराबर किसके आएगा, जीरो के आएगा। दोस्तों देखा जाए सात एक्स बराबर एक सौ चालीस के, एक्स बराबर बीस के। The right answer of this question बीस। हल्का सा लेट हुआ मैं, एक मिस्टेक हुई थी जब, वहीं से मेरे साथ खेला हुआ। Twenty is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर बीस आएगा, बीस आएगा, बीस आएगा। बोलो हाँ, ठीक है, क्लियर है। अरे भैया हमने तुम्हारा कमेंट देखकर ही इक्यासी हम समझ गए थे कि पच्चीस की जगह इक्यासी होगा। क्लियर है, यही इसका आंसर आएगा।
अच्छे सीखिए, हमारे साथ हर एक चीज को सीखिए। 19 हो गए। और इसी पैटर्न पे जो लोग कह रहे थे कि इस किताब से क्या पेपर आया, आरआरबी जेई, ये प्रीवियस यूथ 2020 में क्वेश्चन थे, सेम पैटर्न के आप देखो 15 ठो आए हैं, एक दो नहीं 15 ठो आए हैं पेपर में। यानी आप कॉन्सेप्ट को अगर सीखे हैं तो आप बादशाह हैं। अब किसी में समय ज्यादा लगेगा, वो डिपेंड्स ऑन वैल्यू, किसी में समय नाम मात्र का लगेगा। बात समझ में आया? कहता है भैया इसका माध्य 30 है तो के का मान बताओ। दोस्तों के टू के प्लस वन, टू के प्लस फाइव, टू के प्लस नाइन, इसमें कुछ ना करो, ये जोड़ लो, दो दो चार दो छह एक सात, यानी सेवन के ऐसे लिख लो, एक पांच छह छह नौ पंद्रह, ऐसे कितने लोग हैं, एक दो तीन चार, तीस में चार का गुणा कर दो, तीस में तीस में चार का गुणा कर दो तो 120 आ गया। बोलो हाँ, यानी सात के बराबर 105 के और के बराबर पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, यानी पंद्रह इज द राइट आंसर। यानी क्वेश्चन नंबर जो 20 का जो आंसर आएगा वह 15 आएगा। भर भर के ये क्वेश्चन पेपर में आता है। फिलहाल ये सेम पैटर्न का क्वेश्चन आपको एवरेज में दिखेगा, पर पेपर में ये एज ए मीन शब्द यूज कर देता है तो मीन Median Mode में पहुंचा दिया जाता है। एक बच्चा कह रहा है अभी परेशान है, कह रहा है सर 28 क्यों लिया 30 क्यों नहीं? अरे का सस्ता नशा करते हो का? आए देवता, जहां पर आपको ये दे दिया जाएगा वहां पर वही चिपकाओगे। देखो 28 दिया तो 28, ठीक है, और दिखाता हूं देवता, दिखाता हूं। अब यहां पर देखो, यहां पर ये खतरनाक वैल्यू दे दी, तो फिर हमने इसको जर्नल किया, जर्नल तरीके से, ठीक है। अभी रुको देवता तुम्हें दिखा दे, यहां पर कोई वैल्यू नहीं दी गई तो इसमें हमने माना, यहां वैल्यू नहीं दी गई तो यहां हमने माना, सात इसलिए माना कि दो इथे दो उथे, सब सिखाएंगे। यहां देखो देवता 8 दिया गया है तो इसलिए हम यहां 8 मान के ही चले, तब हम इसको 0 के बराबर कर रहे हैं। देवता देख लो, जो मालूम चला आधे इसमें नहीं दिया गया तो हमने 25 इसलिए माना कि 3 इथे 3 उथे, इसलिए 25 माना। सुन लो जो कल को कह दो सर अपने मन से झोंक देते हो।
अब देवता इसको देखो, इसमें कहीं कुछ नहीं दिया गया, तो 140 इसलिए माना कि दो इत्थे दो उत्थे, बता देता हूं। इस वाले में देवता देखो 26 दिया गया है, ए लिए हमने यहां पर जो सॉल्व किया था वो 26 को लेके किया था ऐसे, ठीक है, तब इसको हम जीरो के बराबर किए। बात समझ में आई? यानी अब आपको टेंशन नहीं होना चाहिए और कंफ्यूजन तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब पेपर में आप देखो कितना भर भर के दे रहा है, तो सीखना भी चाहिए। ठीक हो, कहता है चूंकि एक छात्र के अंक गलती से 68 की जगह 86 टाइप हो गए, मतलब छात्र के 68 अंक थे पर गलती से 86 टाइप हो गए, यानी 18 एक्स्ट्रा टाइप हो गए। 18, क्योंकि 86 में अगर हम 68 घटाएंगे तो 18। तो कहता कक्षा का माध्य आधा बढ़ जाता है, मतलब ये 18 के कारण, 18 के कारण कितने लोग थे तो 18 ज्यादा हो गया, ज्यादा टाइप हो गया, तो सबके आधे आधे लड्डू बढ़ गए। इसका मतलब 18 गुणे 2 यानी 36 लोग होंगे। यहां कितने लोग होंगे? 36 लोग होंगे। 36 लोग में जब हम 18 लड्डू भेजेंगे तो सबको आधा आधा लड्डू बढ़ जाएगा। 36 is the right answer of this question. Common sense से कर दिया, क्लियर है? चलिए ठोको लाइक बोलो हाँ। कहता है यदि 5 प्रेक्षण इतने का माध्य 11 है तो अंतिम 3 प्रेक्षण का माध्य क्या? अब ये बेसिक क्वेश्चन है। बेसिक का सेंस क्या है कि आप ऐसे ही करो जैसे करना आता है आपको। देखो आ 1 2 3 4 5 यानी फाइव एक्स ऐसे ले लो, 4 3 7, 7 6 13, 13 7 20, 5 है 5 से भाग दो, माध्य 11 है, तो ये x प्लस 4 बराबर 11 यानी x बराबर 7 आया, x बराबर 7 आया। हमसे कहता है कि भैया अंतिम 3 प्रेक्षणों का माध्य बताओ, यानी इन तीनों का। तो तीन एक्स, तो तीन एक्स ऐसे लिख दो, छह चार दस सात सत्रह, ये 17 हो गया, डिवाइड बाय 3 करना है। और समाज के सामने x बराबर किसके आया, x बराबर 7 के आया, तो 7 या 21 यहां चिपका दो, 21 और 17 हो गया कितना, 38 हो गया, 38 बटा तीन, बार त्या छत्तीस यानी 12.67 इज द राइट आंसर, क्योंकि 12 से बड़ा 13 से छोटा एक ही है, तो 12.67 इज द राइट आंसर। क्लियर है? इसे ऐसे ही करना पड़ेगा।
चलिए 22 के बाद 23 नंबर, बड़े पेशेंस समझना, गलती होगी। देखो पहले तो फ्रीक्वेंसी समझो। The following list is given for the frequency distribution of the diameter. देखो फ्रीक्वेंसी ये लिखा है, फ्रीक्वेंसी ये लिखा है और 101 स्टील बॉल्स लिखा है। एक सेकेंड, जो नंबर्स हैं वो एज ए हमारे फ्रीक्वेंसी में काउंट होंगे, यानी जो नंबर्स होते हैं वो फ्रीक्वेंसी में काउंट होते हैं मेरे भाई, ये याद रखना। 101 स्टील की गेंदों के व्यास की आवर्ती वितरण निम्नलिखित है, ये आवर्ती होगा, ठीक है, नंबर्स में, ठीक है। तो पहले हम लोग जो शॉर्टकट करते थे वो कैसे करेंगे, 13। अब देखो अगर आप जनरल करोगे तो आप नहीं कर पाओगे, भूल जाओ कि कर पाओगे भाई। 43 into thirteen, forty four into fifteen, forty five into twenty two, forty six into twenty one, इतना, फिर योग फिर भाग, तब तक आप समाप्त हो जाओगे। दिमाग लगाओ, 13, 15, 22, 21, 16, 14 ऐसे लिखो। ये फ्रीक्वेंसी है और ये एक्स है, बार बार हम लोग लिखते ही हैं ऐसे। और 43, 44, 45, 46, 47 एंड 48, सारे ऑप्शंस देखो, 45, 45, 45, तो यहां पर 45 ही मान लो, ये हमने अभी लेट किया है, अब ज्यादा या कम इसी में जुड़ेगा। बढ़िया क्वेश्चन है। अगर हमने 45 एक तरीके से लेट किया है तो 45 से 43 देखा 2 कम, 13 दूनी 26 कम, 13 दूनी 26 कम, 45 से 44 एक कम, माइनस का 15 कम, ये तो वही है, एक ज्यादा, इक्कीस वन जा इक्कीस, दो ज्यादा, छब्बीस दूना ब-, ए, सोलह दूनी बत्तीस, तीन ज्यादा, बयालीस, चौदह त्याए बयालीस, चौदह त्याए बयालीस एक्स्ट्रा। इसको पहले कर लो। फिलहाल तो पॉजिटिव वैल्यू आते हुए नजर आ रही है, यानी समथिंग कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, अभी वो भी कराएंगे, ठीक है। फ्रीक्वेंसी में पहले देखो, हम्म, अगर मैं इन दोनों को देखूं तो प्लस का 6 बड़ा, इन दोनों को देखूं तो प्लस का 6 बड़ा, 6 दूनी 12, 42 में 12 जोड़ दोगे तो 54 एक्स्ट्रा हो गया, 42 में 12 जोड़ दोगे 54 एक्स्ट्रा हो गया। अब ये बटेगा किसको, बटेगा किसको, तो इन्हीं में बटेगा, इनको जोड़ो, ये हो गया 30, 30, और ये 50 हो गया, 30 और ये 50 हो गया, 80, 80 और 2, 101 से भाग देना पड़ेगा। ईमानदारी का दूसरा नाम प्रकाश अवस्थी, 101 पंजा 505 होगा, यानी यहां से 35 आएगा और यहां 5, यहां 5। तो ये जब आप काट रहे होगे मेरे भाई, ये जब आप काट रहे होगे तो कहीं ना कहीं दशमलव पांच समथिंग, तो 45.5 आंसर की ओर चले जाओगे। तो 23 का जो आंसर आएगा, 23 का जो आंसर आएगा वो 45 दशमलव ये आएगा। ठीक है, सभी लोग कमेंट करके बताओ 45, अ, 45.5 आ रहा है कि नहीं आ रहा, कोई मिस्टेक तो नहीं हुई? चलिए, तो यही इसका क्या होगा, आंसर होगा। याद रहे, इस तरीके को आप सीखते हो तो एग्जामिनेशन हॉल में आपको खुशी मिलेगी। ठीक है, चलिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है पेपर के लिए। आप लोग दिया लेके ढूंढोगे ये तरीके ना, किताब में तो बस झोंक दिया है। देखो, कहता है एक परीक्षा में 40 छात्र द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का माध्य इतना है, 72.5 40 छात्रों को मिला है, यानी इसका जो एवरेज है वो ये है, पर ये 40 बंदों का है। कहता है बाद में ये पता चला कि गलती से एक छात्र के अंक 84 की जगह 48 लिखे गए, लिखने 84 थे 48, यानी ज्यादा, यानी प्लस में जाएगा, होने 84 थे कम लिखे गए ना, तो बढ़ाओगे, 14 में से 8 गया 6 आया, यानी 36 बढ़ गया। अब ये कद्दू कटेगा तो कितनों को बटेगा, चालीसों को बटेगा, 40 से भाग दो दोस्तों, भाग दोगे दशमलव नौ ये और 72.5, इसको जब आप जोड़ोगे तो 73.4 हो जाएगा, 73.4 इसका आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 24 का जो आंसर होगा 73.4 आएगा। ये एक प्यारा क्वेश्चन हो गया, बोलो हाँ। ठीक है।
चलिए 24 के बाद 25 नंबर कहता है आंकड़ों 2 comma x comma seven comma three comma y comma nine और 6 का माध्य 6 है, हमें कोई तकलीफ नहीं। फिर कहता है जहां x और y एज ए कांस्टेंट है, x का मान इतना y का इतना, दो माध्य बढ़ गया। देखो यहां कैलकुलेशन है, ग्रुप डी का एक प्यारा क्वेश्चन है। पहली बात तो क्या करो, x प्लस वाई लिख लो ऐसे, मेरी बात को समझना, सात तीन दस दो बारह, बारह बारह नौ इक्कीस छह सत्ताईस, यानी प्लस का सत्ताईस, माध्य है छह, तो कितने लोग हैं, तीन तीन छह सात, भाई इसके नीचे सात से भाग दोगे तो सात गुणे छह यानी बयालीस हो गया। फिर हमसे कहता है कि प्रभु x की जगह ये चिपकाओ, y की जगह ये चिपकाओ, तो x की जगह हम चिपका रहे हैं three x plus one, y की जगह y प्लस थ्री, सत्ताईस तो ऐसे रखो। तो फिर हमसे कहता है माध्य बढ़ जाता है, कितना, दो, पहले छह था अब दो बढ़ गया, अब माध्य हो गया आठ, पर कितने लोगों का हो गया, एक दो तीन चार पांच छह सात लोगों का, इसमें सात का गुणा कर दो, आठ सत्ते छप्पन के बराबर हो गया। अब ये दो इक्वेशन बन गई, x प्लस वाई ऐसे, सत्ताईस इधर कम कर दो, बारह में से सात गया पांच आया, बारह में सात गया पांच आया, तीन में से दो गया एक आया। This is the equation number one. यहां आ जाओगे तो थ्री एक्स ऐसे रहेगा, प्लस का वाई ऐसे रहेगा, ये तीस और एक इकतीस कम करना होगा, इससे इकतीस कम करोगे तो ये पांच ऐसे आएगा और ये दो पच्चीस हो गया, ये इक्वेशन दो हो गई। हमसे कहता भैया x का मान बताओ। दोस्तों आप क्या करो, x का मान बताओ, ऐसे करके घटा दो, घटाया ये जीरो, थ्री एक्स से x गया यानी टू एक्स आया, ये ऐसे घटाओगे तो पच्चीस में से पंद्रह जाएगा तो दस आएगा, x बराबर पांच। ये क्वेश्चन ऐसे ही करना है, याद रहे कॉन्सेप्ट इज द पावर। प्यारे दोस्तों अभी पढ़ाई पर फोकस कीजिए, ज्यादा से ज्यादा चीजों को सीखिए। इसका आंसर आपके सामने, ठीक है, तो बोलो हाँ। कहता है एक समूह में आठ सबसे छोटी संख्याओं का माध्य सत्रह है। देखो कह रहा आठ सबसे छोटी संख्याओं, यानी आठ जो नंबर है उनका जो माध्य है वो सत्रह है, जबकि एक साथ लेने पर समूह की सभी संख्याओं का माध्य बीस। मिक्सचर एलिगेशन लगा दो, 20 है। यदि सबसे छोटी 8 संख्या छोड़ने के बाद बची संख्याओं का माध्य 22 है, तो माना x संख्या बची है जिनका माध्य 22 है, तो कह रहा समूह में कुल कितना, तो 8 और x का योग बताना है। एक बार फिर से समझो, क्योंकि मिक्स एंड एलिगेशन लगा रहे किताब से हटकर। कह रहा है परिवार में 8 लोग हैं, पहले उनका जो एवरेज है वो 17 है और, और लोग शामिल हो गए तब एवरेज 20 है। जो और शामिल हुए हैं यानी एक्स लोग वो 22, उनका औसत 22 है। तो हमसे कह रहा है टोटल कितने, तो 8 प्लस एक्स बताना है। समझ गए? भाषा पढ़ो, कई बार सीख जाओगे। 20 में 22 गया 2 आया, 20 में 17 गया 3 आया, ये रेशियो आ गया। यही 2 बराबर अगर 8 के यानी इसके 4 गुने के 2 गुणा 4 8 होता है, तो 3 में किसका गुणा करें तो 4 का करोगे तो ये 12 होगा। 12 8 20, 12 8 20 is the right answer. 12 8 20 यानी 20 is the right answer of this question. Mix and alligation से कर दिया है, अच्छा लग रहा होगा आपको, ऐसा माना जाता है। बोलो हाँ, ठोको लाइक, बोलो हाँ। 26 के बाद प्यारे दोस्तों 27 नंबर कहता है 21 प्रेषण सभी का माध्य 40 है। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, बहुत से बच्चे इसमें कंफ्यूजन में आएंगे। हमारी कोशिश रहेगी कि आपको डाउट ना आए, डाउट ना आए। कहता है 21 प्रेषणों का माध्य 40 है, यानी माध्य 40 है। मेरी बात को समझो, हमने माना माध्य 40 है, ये चीज हमने 40 मान ली, मान ली कि माध्य 40 है। पहले मेरी बात को समझो, इसमें कंफ्यूजन में आओगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, पेशेंस रखना, बढ़िया समझाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, किताब में नंबरिंग नंबरिंग करके दिया है, हम वैसे नहीं, हम आपको फैक्ट के साथ बताएंगे। यदि माध्यिका का मान 21 बढ़ जाता, अब ये चीज आप भूल जाओ, इन जनरल आप माध्यिका निकालते हो तो माध्यिका निकालने का नियम क्या है कि पहले असेंडिंग ऑर्डर बढ़ते हुए क्रम में, फिर अगर पद हमारे 21 है, देखो टोटल पद है हमारे 21, एक जोड़कर 2 से भाग, यानी ये हमारा जो भी होगा यही हमारा Median आएगा, Median माध्यिका। जिनको कंफ्यूजन है तो जब माध्यिका पढ़ाएंगे तब आपको समझाएंगे और बेहतर। तो माध्यिका बच्चा ये आएगा, 10 इसके आगे होंगे, 10 इसके पीछे होंगे, पर जो 10 इसके आगे होंगे वो जो भी वैल्यू ये होगी, जो भी वैल्यू होगी उससे ये दसों बड़े होंगे, छोटे नहीं होंगे। ये जो भी वैल्यू होगी उससे ये दसों क्या होंगे, बड़े होंगे। अब मेरी बात को सुनना, कहता है 21 प्रेक्षणों का माध्य 40 है, तो 21 गुणे 40 यानी टोटल निकाल लो तो वो 840 आ गया। ये मीन वाली संख्याओं का 40 आ गया। यदि माध्यिका का मान 21 बढ़ा दे, यानी अगर इसी पैटर्न में ये माध्यिका है इसका मान 21 बढ़ा दे, इसका मतलब ये सारी वैल्यू बड़ी होनी चाहिए। तो कितनी वैल्यू इससे बड़ी होंगी, 10 वैल्यू, और 10 गुणे 21 बढ़ाना पड़ेगा हमको, 10 गुणे 21 बढ़ाना पड़ेगा, यानी क्योंकि सभी इससे बड़ी होंगी ना, सभी में 21 21 जोड़ना पड़ेगा, सभी में 21 21 जोड़ना पड़ेगा, क्यों? तभी तो बड़ी होंगी, वरना तो सब छोटी हो जाएंगे। तो 21 21 जोड़ोगे तो कितनी वैल्यू में जोड़ोगे, 10 वैल्यू में, यानी 210 इसमें जोड़ना पड़ेगा। अब कद्दू कटेगा पूरे समाज, यानी 21 में बटेगा। समझ गए ना, समझ गए? तो कंफ्यूजन में नहीं, इससे भाग दो तो ये 40 10 50, 50 इज द राइट आंसर. इससे भाग दोगे तो ये 40 बार में जाएगा, ये तो ये 10 40 10 50, इसका आंसर 50 आएगा। इन जनरल अगर आप ओरल करना चाहते हो उसका भी दिमाग बता दे रहे कि माध्य हमारा 40 है और कह रहा है माध्यिका 21 बढ़ाया गया, 21 बढ़ाया गया तो 10 वैल्यू बढ़ेंगी, तो 40 10 50 आंसर। समझ गए? ये एक, एक ऑब्जर्वेशन क्वेश्चन हो गया, ठीक है। और यहां आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। बढ़िया क्वेश्चन है, हार्ड नहीं है, आसान है, समझना पड़ेगा, ठीक है, समझना पड़ेगा। इसलिए एक समूह की 8 छोटी संख्याओं का माध्य साढ़े बाईस है, यानी 8 एवरेज से कर देंगे साढ़े बाईस है, हमें कोई तकलीफ नहीं। जबकि समूह की सभी 14 संख्याओं का माध्य 14 है, ओवरऑल 14 है, यानी 14 संख्याओं का 14, 8 ये थी तो संख्या बची 6, इसका माध्य पूछा गया होगा। कह रहा है 6 सबसे बड़ी संख्याओं का माध्य बताओ। तुम ठहरे Prakash Sir स्टूडेंट, घटाओ तो आपने देखा साढ़े बारह चौदह, इसका अंतर आया 1.5। 1.5 में किसका गुणा करेगी 6 हो जाए तो 4 का, बोलो हाँ, यानी 8 में किससे भाग दोगे ये, तो ये 2 आ जाएगा, क्योंकि 2 में अगर मैं 4 का गुणा करूंगा तभी 8 आएगा। या तो 8 में 4 का भाग दो 2, या 2 में 4 का गुणा करो 8। अब बच्चा एक चीज देखो, एक बार ये इससे बड़ी हो गई, यानी अब इससे ये छोटी होगी, यानी इस वैल्यू से ये घटाओगे तो ये आएगा, यानी इन दोनों का योग ये हो जाएगा 16। अगर किसी को तकलीफ है तो x माइनस चौदह बराबर 2 आना चाहिए, यानी x बराबर 16। That is called Prakash solution. कल हमने एवरेज भी जो पढ़ाया था उसमें भी हमने ऐसे ही बताया था कि बच्चा ऐसे ही करोगे तभी आगे बढ़ोगे।
बोलो बोलो, टेल टेल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। 28 के बाद 29। कहता है संख्याओं के एक समुच्चय का समांतर माध्य 12 है। संख्याओं के एक समुच्चय का समांतर माध्य 12 है, हमें कोई दिक्कत नहीं, समांतर माध्य 12 है, कोई दिक्कत नहीं एक समुच्चय का, और एक अन्य समुच्चय का माध्य 15 है। यदि संयुक्त इतना है, एक समुच्चय का 12, एक अन्य समुच्चय का 15, संयुक्त साढ़े बारह, मिक्सचर एलिगेशन, मुद्दा ही खत्म। 15 में साढ़े बारह गया, ढाई आया, बोलो हाँ, और साढ़े बारह में ये घटाओगे तो दशमलव पांच आएगा, रेशियो ले लो, रेशियो फाइव इज टू वन आएगा। क्वेश्चन का आंसर फाइव इज टू वन हो जाएगा। कहता find the median of the given observation. देखो यहां बीच में इसने एक Median का क्वेश्चन डाल दिया है, नहीं डालना चाहिए था क्योंकि लाइन से Median हम आपको सिखाएंगे। अब बीच में एक क्वेश्चन आया तो रूल को समझना पड़ेगा। Median का पहला रूल होता है पहले इसे बढ़ते हुए क्रम में लिखो, यानी असेंडिंग ऑर्डर में, बढ़ते हुए क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर। सबसे छुटका कौन सा है? सबसे छुटका 5 है, ये लिखने पड़ेंगे और यही समय लगेगा। 5, फिर उसके बाद 12, 12 से बड़ा, मतलब 12 से बड़ा देखो, 12 से जो बड़ा है, 12 से बड़ा 32 है, फिर 34 है, 34 से बड़ा, 34 से बड़ा दो बार सत-, इक्यावन दिख रहा है, फिर दो बार सत्तावन दिख रहा है, 57 दिख रहा है, फिर मुझे 67 दिख रहा है, नहीं 62 दिख रहा है दो बार, फिर 67 दिख रहा है, फिर 92 दिख रहा है और 93 दिख रहा है। ऐसे काउंट जरूर करो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, यानी मैंने एक ही बार में सही लिख दिया। तो पहले तो बढ़ते हुए क्रम में लिखा जाता है, उसके बाद आप हमारी कला संको 4 ऐसे काटे, 4 ऐसे काटे, एक ऐसे काटा, एक ऐसे, अब ये दो बचे, इन दोनों के योग का आधा ही माध्यिका होगा। 57 इज द राइट आंसर। और इसके ज्यादा क्वेश्चन थोड़ी देर में हम लोग सीखेंगे, थोड़ी देर में क्या, नेक्स्ट सेशन में हम लोग सीखेंगे। बात समझ में आ रहा है? 57 is the right answer of this question. बढ़िया से पढ़िए, हर एक चीज को सीखिए।
दोस्तों अब क्वेश्चन आसान होंगे, 20 क्वेश्चन बहुत इजी वे में तेजी से हो जाएंगे, मुश्किल से 15-20 मिनट समझो। If the mean of the observation इतना 20, then find the mean of this one. एक चीज देखो, अगर आप देखो ऊपर का 20 बोल रहा है, नीचे का चाहिए, तो देखो इसमें अगर हम x1, x2 और x10 को अलग कर लो, x10 को अलग कर लो, सीधी सी बात, और जो हमारा अलग होगा वो 4 8 ऐसे करके 40 हमारा अलग होगा। बात को समझना, बात को समझना। अब देखा जाए इस पोर्शन का जो Mean है, माध्यिका, इस पोर्शन का जो माध्यिका है वो हमको 20 बोल रहा है, 20 बोल रहा है, तो ये 20 हो गया। इस पोर्शन का माध्यिका, इस पोर्शन का माध्यिका 20 है, प्लस ये जो 4 4 8 ये वाले अलग किए। अब देखो ये हमारी सीरीज एपी में है, आर इन एपी। हमने आपको पढ़ाया है कि अगर सीरीज हमारी एपी में है और उसका औसत चाहिए, पहला लास्ट जोड़ो और 2 से भाग दे दो, चवालीस बटा दो यानी 22, यानी 42 इज द राइट आंसर। और कोई नियम नहीं, एवरेज की क्लास में ही बताया हमने कि अगर आपकी कोई सीरीज, अगर आपकी कोई सीरीज कैसी है, आर इन एपी यानी समांतर माध्य में है, तो समान अंतर है, पहला लास्ट जोड़ के 2 से भाग देंगे, then you will get the right answer of this question. बोलो बोलो, टेल टेल, समझ गए। 31 के बाद 32 नंबर कहता है एक परीक्षा में गणित विषय में 36 छात्रों के प्राप्तांकों का माध्य इतना है। देखो जो मार्क्स हैं वो 36 लोगों के हैं, 36 लोगों के जो मार्क्स हैं वो 72.50 एज ए एवरेज है। अंकों को पुनः निर्णय निरीक्षण करने पर पाया गया कि एक छात्र के अंक गलती से 56 की जगह 65 लिख दिए गए, यानी 56 लिखने थे 65, यानी ज्यादा लिख दिए गए, तो यानी हम कम करेंगे। छप्पन पैंसठ का जो अंतर होता है वो 9 होता है। अब ये 9 का खेला कितने को इफेक्ट देगा, 36 लोगों को इफेक्ट देगा। नौ बटा छत्तीस यानी दशमलव दो पांच, इसमें घटा दो, बहत्तर point two five is the right answer. इस क्वेश्चन का आंसर 72.25 होगा, 32 का आंसर बहत्तर दशमलव दो पांच होगा। बोलो बोलो, टेल टेल, क्लियर है कि नहीं?
बोलो हाँ। 32 के बाद 33 नंबर कहता है 17 सदस्यों वाले एक समूह का माध्य स्कोर 15 है। यानी मान लो कहीं 17 सदस्य हैं, उनका जो एवरेज है वो 15 है, जबकि एन सदस्य वाले एक अन्य समूह का माध्य 12 है। यानी एन लोग आ गए और उसका माध्य क्या है, 12 है। यदि उनका संयुक्त 13.7 है, ओवरऑल इतना है। लगा दो मिक्सचर एलिगेशन, इससे ये घटाओगे तो ये 1.3 आएगा, इससे ये घटाओगे तो 1.7। अब मेरे प्यारे दोस्तों, अब देखो 17 ये यानी इसका 10 गुना, इसका भी 10 गुना ये हो जाएगा, यानी 13 हो जाएगा। हमसे कहता भैया एन का मान बताओ, 13 इज द राइट आंसर। किताब से हटकर सॉल्यूशन है, खुशी तो मिलेगी, खुशी तो मिलेगी, बोलो हाँ। ठीक है, 33 के बाद 34, ये एक बेसिक क्वेश्चन है, आप बेसिक कर लो। कहता है 6 छात्रों का माध्य इतना है, 6 का गुणा कर लो, आ, सत्रह त्याए एक सौ दो और तीन एक सौ पांच, मतलब सत्रह पॉइंट पांच गुणे छह एक सौ पांच हो गया। इनको जोड़ लो, तीन एक चार पांच छह सात, सात और तेरह बीस, दो सात छह बीस, दो हासिल, दो दो चार दो छह सात दो नौ, नब्बे, नब्बे घटा दो, पंद्रह आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर पंद्रह आएगा। एक बेसिक क्वेश्चन है बच्चा, सेम क्वेश्चन कल की डेट में हमने एज ए एवरेज में भी पढ़ाया था, बोलो हाँ। ठीक है, क्लियर हो गया, उसी मिल रही है कि नहीं? चलिए अब ये बेसिक क्वेश्चन है, देखो इसमें हम अपना हाईटेक नहीं लगाएंगे, कौन सा जो आपको बहुत सिखाया है शुरुआत के क्वेश्चनों में, यहां बेसिक है। अब इसमें तो गुणा उड़ा करने में कितना आसान है। ठीक है, ये हमारी फ्रीक्वेंसी होगी, ये एक्स होगी, कर लो, ये जीरो हो गया, ये पांच हो गया, देखो ये पांच पांच, ये आठ हो गया, ये नौ हो गया, ये आठ हो गया, ये चालीस हो गया। पहले बोलो हाँ, चालीस अड़तालीस अड़तालीस और नौ, अड़तालीस और नौ सत्तावन, फिफ्टी सेवन और तीन सिक्सटी सेवेंटी, टोटल योग सेवेंटी आ जाएगा। अब ये छह पांच ग्यारह, चार पंद्रह, पंद्रह पांच बीस, पांच पच्चीस, बस भाग दो। सर कैसे, इसमें भी कला, देखो मैं दिमाग लगाता हूं हमेशा। ऊपर 280 बटा 100 यानी 2.8 इज द राइट आंसर। अब कह दो सर 25 का पाड़ा पढ़ लेते, नहीं आता मुझे, दिमाग लगाता हूं मैं हमेशा। 280 बटा 100, 2.8 इज द राइट आंसर।
चलिए प्यार से पढ़िए मेरे भाई, प्यार से। ये भी कल वाले सेशन में था, एवरेज में सेम क्वेश्चन चिपका दिया गया। कहता चार संख्या ए बी सी डी ऐसी है, उनका समग्र औसत तेईस है। एक चीज देखो बच्चा, ए बी सी डी औसत तेईस है तो तेईस चौका बानवे यानी नाइन्टी टू चिपका दो। कहता है ए बी का औसत उन्नीस दशमलव पांच है तो उसका दुगना कर दो, उन्नीस दशमलव पांच का अड़तीस एक उनतालीस, यानी इन दोनों की वैल्यू का जो योग होगा वो थर्टी नाइन लेना पड़ेगा, थर्टी नाइन। कहता सी और डी का औसत ज्ञात करो। भैया एमा घटा के दो से भाग दे दो, तभी भाई C plus D by two चाहिए हमका। बारह में से नौ गया तीन आया, आठ में से तीन गया तिरपन, तिरपन बटा दो छब्बीस पॉइंट पांच आएगा। छब्बीस पॉइंट पांच इज द राइट आंसर। थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे दोस्तों, आप समझ सकते हो। कहता है यदि संख्या इतने का x माध्य 82 है तो इतने का माध्य ज्ञात करो। बताओ कौन सा लॉजिक हम लगा दे, आप खुद बता दो वही हम लगा दे, कोनो नहीं लगेगा। देखो इसमें फिर आपको वही बेसिक में जाना पड़ेगा, बेसिक में ही जाना पड़ेगा। एक दो तीन चार यानी फोर एक्स ऐसे, सात नौ सोलह सत्रह, सत्रह सात पच्चीस, सत्रह सात पच्चीस कहाँ होता है, चौबीस होता है, सत्रह सात चौबीस, दो हासिल, दो तीन पांच दो सात आठ पंद्रह, पंद्रह दस पच्चीस यानी दो सौ चौवन। अच्छा इसका मीन यानी चार से यहां जो भाग दे रहे होंगे वो, अच्छा ये तो है, फिर से लो, फिर से छोटी सी गलती खेला करवा देती। एक दो तीन चार पांच यानी फाइव एक्स ऐसे लिखेंगे, छ सात छ तेरह, तेरह और नौ, तेरह नौ बाईस, एक तेईस, तेईस सात तीस यानी तीन हासिल, दो तीन पाँच, पाँच तीन आठ, पाँच तीन आठ दूनी सोलह, सोलह दस छब्बीस, छब्बीस और पंद्रह इकतालीस, छब्बीस पंद्रह इकतालीस, ठीक है। और इसमें पांच का गुणा कर लो, शायद चार सौ दस आएगा, यानी x बराबर जीरो आया। भाई चार सौ दस से चार सौ दस गया, x बराबर जीरो आया, यानी अब हमें यहां ये x को लिखना ही नहीं है, फर्जी हो गया। अब इसमें जोड़ लो, आठ छह चौदह, एक पंद्रह, हासिल एक, पांच चलो एक छह, छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और तेरह, चौबीस और तेरह, तीन सौ पचहत्तर। टोटल कितने हैं? पांच है, भाग दोगे seventy five is the right answer. देखो थोड़ा तो जूझना पड़ेगा, आप कह दो बिल्कुल ही हलवा कर दो, नहीं होता, यहां करने से होता, यहां करने से होगा, ठीक है। तो इसका आंसर मेरे प्यारे दोस्तों थर्टी सेवन का सेवेंटी फाइव आएगा, थर्टी सेवन का सेवेंटी फाइव आएगा आएगा। कहता है यदि श्रृंखला इतने का अंक गणितीय माध्य एक है और <laughs> सभी में के के का भाग दे रहा है, यानी one by K is the right answer. दिमाग के नहीं लगाना भाई, पूरे का माध्य ये, अब कह रहा है इसका माध्य ये बताओ, तो माध्य जब x1 x2 x3 जोड़ोगे तो वो वन ही होगा, सब में के से भाग दोगे तो one by K is the right answer. Observation question कहता है दस संख्याओं का समांतर माध्य पैंतीस है, प्रत्येक में दो जोड़ दोगे तो नई श्रेणी का समांतर माध्य सैंतीस हो जाएगा। भाई पहले पैंतीस पैंतीस थे, अब सभी को बराबर लड्डू बांट रहे हैं। मान लो आपके घर में सभी लोग हैं, सबको पांच पांच लड्डू हम बांट रहे हैं, तो औसत भी पांच बढ़ जाएगा। यहां दो दो लड्डू बांट रहे हैं तो औसत भी दो बढ़ जाएगा, यानी thirty seven is the right answer. बोलो हाँ, ठीक है। थर्टी नाइन के बाद फोर्टी नंबर कहता है एक क्लास के बारह छात्रों द्वारा प्राप्त किए गए अंक इतने हैं। मिक्सचर एलिगेशन, मिक्सचर एलिगेशन, बारह छात्रों द्वारा प्राप्त किए गए अंक sixty seven point four. यदि एक अन्य क्लास के पंद्रह छात्रों द्वारा प्राप्त किए गए अंकों का माध्य इतना है, यानी पंद्रह छात्रों का माध्य कितना है बहत्तर पॉइंट तीन, तो दोनों कक्षाओं का संयुक्त माध्य, मिक्सचर एलिगेशन नहीं, ये ऐसे ही हो जाएगा। देखो कैसे, बड़ा सिंपल है, रेशियो ले लो तो चार और पांच का रेशियो आएगा, इनमें से छुटका कौन है, sixty seven point four तो होगा ही होगा, इससे ये कितना ज्यादा है, तेरह में से चार गया नौ आया, ग्यारह में से सात गया चार आया, ग्यारह में सात गया चार आया, फोर पॉइंट नाइन एक्स्ट्रा है। फोर पॉइंट नाइन का इस पांच में गुणा करो, पांच में गुणा करोगे तो चार सौ नब्बे का आधा दो सौ पैंतालीस।
2.45 आएगा, नहीं 24.5 आएगा। अब कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, इन दोनों में बांटोगे यानी 9 से भाग दोगे, 9 दूनी 18 यानी दो बार में 9 दूनी 18, फिर 75 आ गया, 9 सत्ते तिरसठ, यानी बस इतना ही जोड़ लो। इसमें ये जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं जो मुझे लगता है वो 70.1 समथिंग आएगा, जो कि यही आंसर है। तो 40 का आंसर आपके सामने, one of the best question है मेरे भाई ये भी, और जिसका आंसर 70.12 हो जाएगा, क्योंकि 9 से भाग दोगे तो समथिंग में जाएगा ही जाएगा। कैसा लगा? यही इसका आंसर होगा। चलिए 40 के बाद प्यारे दोस्तों, चार विभिन्न प्रेक्षणों का माध्य 17.5 है। जब एक नया प्रेक्षण जिसका मान 20 है इसमें जोड़ा जाता है तो इसका नया माध्य क्या? देखिए बहुत तरीके बताएं। देखो चार लोग 17.5 लड्डू खाते हैं, पकड़ लाए Prakash Sir को तो 5 लोग हो गए। अब एक नया प्रेक्षण जिसका मान 20 है, ओहो दया दया दया, नया प्रेक्षण का मान 20 है, ये ऐसे नहीं समझो, चार लोग हैं, सभी लोग 17.55 लड्डू खाते हैं, पकड़ लाए Prakash Sir को, हम 20 लड्डू खाते हैं। कह रहा प्रभु अब औसत बता दो, तो हम कहें 17.5 तो होगा ही होगा, ये कितना ज्यादा? तो आप कहोगे सर ढाई ज्यादा, एक का ढाई ज्यादा, देखो एक ही है तो ढाई यहां लिख दो। अब कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, 5 से भाग दे दो, 18 इज द राइट आंसर। अगर किसी को दिक्कत है तो 17.5 में 4 का गुणा करो, 17 चौकू अड़सठ, दो सत्तर, ऐसे हो गया। 20 वंजा 20 ये हो गया, 5 लोग हैं ऐसे भाग दे दो, 18 तब भी आएगा, 18 तब भी आया। ये बड़ा लग रहा होगा, ये छोटा लग रहा होगा, पर ये तरीका बड़े क्वेश्चनों का होता है, हमने यहां लगा के दिखाया है। बस ये बात समझ में आई आपको। अगर छोटे क्वेश्चनों के हिसाब से सोचना है तो आप 17.5 का 4 गुना 70 और 20 बन जा 20, तो टोटल हो गया 90, 5 से भाग दोगे 18। बड़े जो बड़े बड़े कैलकुलेटिव क्वेश्चन होते हैं ये उसका दिमाग है, ठीक है, समझ गए ना? अरे कोई है जो मेरी बात समझ रहा है इस जन्म में? बोलो बोलो, टेल टेल। 1000 लाइक चाहिए जो कि आएंगे नहीं, तब भी हम पढ़ाएंगे। तो को लाइक बोलो, और क्या, यही कहता हूं मैं।
कहता है 20 निरीक्षणों का अंक गणती माध्य 15.5 है। 20 निरीक्षणों का अंक गणती माध्य 15.5 यानी 20 लोगों का जो औसत है वो 15.5 है। कहता बाद में यह पाया गया कि एक निरीक्षण गलती से 24 के स्थान पर 42 पढ़ लिया गया, यानी ज्यादा पढ़ लिया गया, तो घटाओ 24 42 का अंतर आया 18, 18 कम करना है, पर ये 18 कम करोगे तो इफेक्ट कितने लोगों को डालेगा, बीसों लोग को डालेगा। समझ गए ना दया, भाग दोगे यानी दशमलव नौ इसमें घटाना है, कहीं ना कहीं 14.6 फिर आएगा। The right answer of this question 14.6 हो जाएगा। 42 का आंसर 14.6 हो जाएगा। बोलो हाँ, ठीक है, क्लियर। 22 प्रेक्षणों का माध्य 10 है, यानी 22 लोग हैं, ये समझ लो, इनके पास 10-10 लड्डू हैं, तो प्रेक्षण को शामिल किया गया तो 24 लोग हो गए। अब लड्डू हो गए 11। कहता दो नए प्रेक्षणों का माध्य क्या होगा। देखो यहां खेल गया, दो नए प्रेक्षणों का माध्य पूछ रहा है। यहां शॉर्टकट समझो, इसका अंतर 2 प्लस का, इसका अंतर प्लस का 1। अगर यहां प्लस है तो यहां प्लस लेके चलना है, अगर यहां माइनस है तो यहां माइनस लेके चलना है। बात को समझो। अब इस 2 का गुणा 11 में, 2 का गुणा 11 में तो 22 हो गया, 22 का इसमें तो प्लस का 22 हो गया। जो ये दो लोग हैं, दो लोगों को 44 लड्डू बटेंगे और 44 का माध्य चाहिए तो 22 होता है। ये चीज हम कई बार सीखेंगे आज, तो अभी खुशी मिलेगी आपको। क्या मिलेगी? खुशी। 43 के बाद 44 में भी यही है। कहता है 8 प्रेक्षणों का माध्य 10 है। हम बड़े लॉजिक के हिसाब से सोच रहे हैं, इनमें 3 प्रेक्षणों को जोड़ा तो 11 हो गए, तो माध्य, नया माध्य 12। तो देखो यहां 3 जोड़ा गया, यहां 2 जोड़ा गया। बात को समझना, वरना आप कहोगे सर 8 गुणे 10 कर लो, 11 गुणे 12 उसका अंतर कर लो, अब 3 से भाग दे दो, सही है, नो डाउट। इसका यहां गुणा तो ये 36 हुआ, 8 दूनी 16 हो गया, 8 दूनी 16। अब ये 3 लोगों को इफेक्ट देगा, 3 लोगों को, तो 36 16 कहीं ना कहीं 52 होगा, 51 नहीं 52, भाग दोगे तो 17.33 होगा, यही इसका आंसर होगा। ये अभी छोटी छोटी वैल्यू है, 8 10 11 12, कहीं लिखा होता 243, फिर इधर 241, तब वहां पर जो ये 8 गुणे 10 करना आसान होता है, फिर फिर 241 243 का गुणा करना फिर आपके जीवन के लिए कष्टमय होता है। यानी आप प्रोसेस को सीखेंगे तो खुशी। सेम क्वेश्चन को मान लो यही क्वेश्चन हमें फिर से देना है आपके पेपर में, हमने क्या लिखा देखो कि 83 लोगों का माध्य, समझ रहे हैं, 83 लोगों का माध्य 241 है, बात को समझो, 3 लोग बढ़ गए, 85 लोगों का माध्य दो है। तो अगर आप मेरी बात को समझना, अगर आप ये तरीका नहीं सीख रहे हैं जो यहां सिखाया जा रहा है, तो आप पेपर में क्या करोगे, आप पहले क्या करोगे, पेपर ही छोड़ दोगे। दो सौ तिरालीस गुणा पिचासी माइनस तिरालीस गुणा दो सौ इकतालीस बटा तीन, तुम्हारे साथ खेला। अगर तुम एक्सपर्ट हो तो यहां प्लस का दो बोलोगे, यहां पर भी प्लस का दो बोलोगे, इस दो का यहां गुणा करोगे तो कहीं ना कहीं फोर एट सिक्स आएगा। तिरासी में दो का गुणा करोगे तो कहीं ना कहीं तुम्हारे सामने आ सोलह आएगा बटा तीन। ये आसान होगा कि ये आसान होगा, वो आप खुद डिसाइड करोगे। बोलो हाँ, क्लियर है? याद रहे, concept is the power, calculation यहीं से जनरेट होती है, वहीं खेला होता है, वहीं खेला होता है। कहता भैया आंकड़ों का माध्य बताओ। अब ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं तो बताओ क्या करें, माध्य बताना सभी को जोड़ के। देखो ये एक रुपया, ये एक रुपया, ये भी एक, एक एक एक, ये भी एक हुआ, एक दो तीन चार, चार दो छह और आधा, साढ़े छह को तेरह बटा दो बोलते हैं। और कितने लोग, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ से भाग दे दो, ये आंसर तेरह बटा अठारह आंसर। और का तुम सोचो कि हम ये लिखेंगे एक प्लस एक बटा दो ऐसे करेंगे, हाँ मजाक करवाना है क्या? कहता भैया आंकड़ों का माध्य सोलह है तो ये बताओ। अब देखो इसमें हम दिमाग नहीं देंगे, आप चुपचाप जोड़ो और निकाल लो। हाँ कहां दिमाग दें, ये चालीस हो गया, बोलो हाँ, और ये शायद हो गया उनतीस, चालीस और तीस मान लो, चालीस तीस सत्तर में से कम, सिक्सटी नाइन प्लस एक्स, और पांच का यहां गुणा कर लो, सोलह पच्चीस अस्सी, क्योंकि टोटल अस्सी, तो ये ग्यारह हो जाएगा। बोलो हाँ, छियालीस का आंसर ग्यारह। खुशी मिल रही है कि नहीं? सैतालीस नंबर कहता है नौ प्रेक्षणों का माध्य, बात को समझो, नौ प्रेक्षणों का माध्य कितना है, अठारह, मिक्स एलिगेशन कर देंगे। चार और प्रेक्षणों को शामिल किया गया, चार को शामिल कर लो, इनका माध्य नहीं दिया गया होगा, दिया गया, शामिल किया गया और नया माध्य उन्नीस हो गया, तो इन चार प्रेक्षणों का माध्य नहीं दिया गया, ओवरऑल उन्नीस हो गया। इसका अंतर एक, एक बराबर अगर चार के, चार का इसमें भाग दो, टू पॉइंट टू फाइव आएगा, क्योंकि दो रुपया पच्चीस पैसा में जब चार का गुणा करेंगे ये, जब चार में चार का भाग एक, तो नौ में चार का भाग ये। अब एक चीज देखो, यहां आपको कष्ट हो सकता है, कष्ट क्या, एक बार ये बड़ा होगा, एक बार छोटा होगा, तो ये इससे इससे बड़ा तो ये घटा, अब ये बड़ा होगा तो ये दोनों जुड़ के लिख जाएंगे, जुड़ के लिखोगे तो ये इक्कीस पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। इसका राइट आंसर, इससे ये घटाओगे तब ये पाओगे, इसका मतलब इन दोनों का योग 21.25 में अगर 19 घटाते हो तो दो दशमलव दो पांच आता है।
समझ रहे हैं ना? बोलो हाँ। दोस्तों आसान क्वेश्चन है, देखो आसान है, अब आसान है पर हम आपको लॉन्ग तरीके से ही बताने की सोच रहे हैं। आप बताओ लॉन्ग तरीके का मतलब क्या है? या तो आप ऐसा करो पंद्रह ते पैंतालीस, सोलह अट्ठे कर लो, सत्रह दस से कर लो, अठारह दस से कर लो, उन्नीस पंजा कर लो, बीस इतना कर लो, इसमें फिर इसके योग से टोटल चालीस से भाग दे दो, then you will get the right answer. अन्यथा आप प्रकाश कला सीखो जो उतनी देर से सिखाया जा रहा है। दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, हमने आपको पहले बताया कि फ्रीक्वेंसी पहले लिख लो एफ। शुरुआत के पंद्रह क्वेश्चन ऐसे ही बताए गए, ये भी हम बता दे रहे हैं, ये एक्स ऐसे लिख लो पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस पच्चीस, नहीं ऐसा ही लिखा है। एक चीज देखो सारे ऑप्शंस कहाँ हैं, सत्रह पंद्रह सोलह अठारह में सारे ऑप्शंस इसी के आसपास भटक रहे हैं। आप कोई भी एक वैल्यू मान लो, कोई भी एक मान लो। अब मान लो मालूम चला हम जो मान ले वही आंसर, तो हम मानेंगे अब हट के, हम अट्ठारह मानेंगे, जाओ हाँ मालूम चला अभी हम सत्रह मान ले वही आंसर आ जाए, कोई भरोसा नहीं, अट्ठारह मानेंगे इस बार, क्योंकि इस बार दिया नहीं गया है। अट्ठारह माना, अट्ठारह माना पंद्रह तो तीन कम, अठारह अठारह तो ये दो कम, अठारह तो ये एक कम, अठारह तो ये एक ज्यादा, अठारह तो ये दो ज्यादा, तो ये तीन त्रिका नौ, आठ दूनी सोलह, ये माइनस का दस प्लस का पांच और चार दूना आठ। पहले मेरी बात को समझो, अठारह तो होगा ही होगा। अब यहां पर देखो, अब देखो ये तेरह है, ये निगेटिव ज्यादा है तो ये घटेगा, ये घटेगा और कद्दू कटेगा वो बटेगा वो बात में। तेरह सोलह तो यानी माइनस तीन, उन्नीस ये बाईस हो गया, माइनस का बाईस हो गया, माइनस का बाईस हो गया, माइनस का बाईस हो गया। अब कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, सब में किसमें, चालीस लोग में बांटना है, भाग दो अठारह, चार से भाग दो मेरे भाई, ये पांच बार में, पांच चौका बीस, फिर बीस यानी पचपन बार में, दशमलव दशमलव पचपन। लियो सही बात हो गई, सत्रह point four five is the right answer. अच्छा हुआ हमने सत्रह नहीं माना ना, आप कहोगे सर वाई दिस कोलावरी। अड़तालीस का आंसर आपके सामने सत्रह दशमलव चार पांच आएगा। ये एक बढ़िया तरीका है, इसी से हम शुरुआत से लेकर अंत तक इसी को फॉलो करते हुए सिखाया है। ये नहीं कि सिर्फ एक क्वेश्चन में लगाया। एक बच्चा कह रहा अठारह कहां से, अरे अपने मन से औसत मानो मेरे देवता, जब ये ऑप्शन है तो अपने मन से तुम पंद्रह ले लो, सत्रह ले लो, अठारह ले लो, उन्नीस ले लो, बीस ले लो, तभी तो सीखो मेरे देवता। अठारह कहां से, हमने अपने मन से अठारह मान लिया, आपकी इच्छा नहीं, इससे नाराज हो, सोलह मान लो, सोलह नाराज सत्रह मान लो, फिर उसी हिसाब से ऊपर की कैलकुलेशन होती है। समझ रहे हो प्रभु भगवान दीनानाथ।
कहता प्रथम छह आभास संख्याओं का माध्य, आभास संख्या जानते हो दो तीन पांच सात ग्यारह तेरह, कितनी है? छह बोला गया, इनका माध्य छह से भाग, यही होगा फिर, छह से जाना ही नहीं है कि चला जाएगा, देख लो कोई भरोसा नहीं आज के दिन में। तीन एक चार, तीन एक चार, सात चार ग्यारह, ग्यारह पांच सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, दो हासिल, हाँ, इकतालीस ही आएगा, इकतालीस बटा छह नहीं जाएगा, यही इसका आंसर होगा। 49 का आंसर इकतालीस बटा छह। दो क्वेश्चन और बताने हैं। कहता भैया इसका माध्य बताओ, अब इसमें कोई रॉकेट साइंस है, सभी को जोड़ो भाग दो, पांच आठ पांच तेरह, तेरह सात बीस, दो हासिल, दो तीन पचास हो गया, पांच से भाग दो, दस आंसर। आपका क्या आंसर आ रहा है? पचास का दस आंसर। और एक क्वेश्चन और, यहां से आपका मीन यानी माध्य खत्म होगा। कहता भैया इसका माध्य दस है तो एक्स का मान बताओ, जोड़ लो मेरे भाई, ये पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस साठ में एक कम इकहत्तर, टोटल इकहत्तर हो गया। इकहत्तर प्लस एक्स बराबर दस, दस गुणे आठ, यानी इकहत्तर प्लस एक्स बराबर अस्सी के, एक्स बराबर किसके? नाइन के। Nine is the right answer of this question. बोलो हाँ। यहां से आपका मीन वाला पोर्शन कंप्लीट हुआ। इसके बाद हम पढ़ेंगे Median Mode वाला पोर्शन। अभी बहुत कुछ है, दो सौ कुछ क्वेश्चन है, सब पढ़ाए जाएंगे। दोस्तों माना जाता है कि ये लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो पहला उद्देश्य चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दूसरी बात प्यारे दोस्तों, हमारा Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहां बहुत कुछ आपको बताया जाता है। प्यारे दोस्तों Mean Median Mode आपने पढ़ा, ठीक है। और प्यारे दोस्तों इस किताब का जो पूरा सॉल्यूशन है, इन दोनों किताब को कंबाइंड करके प्रॉपर वे में प्रकाश अवस्थी ऐप में आपको दे दिया गया है। सिर्फ 99 यानी एक सौ एक रुपए आपको पेमेंट करना होगा उसमें। बढ़िया से पढ़िए, चीजों को बेहतर सीखिए। याद रहे ये किताब टाइप वाइज है, जो बच्चा प्रॉपर टाइप वाइज चीजों को बेहतर पढ़ता है, हर तरीके के क्वेश्चन को सीखने की कोशिश करता है, उसी का सिलेक्शन होता है। आपको हो सकता है नहीं मालूम हो, शुरुआत के फेसेस में पेपर हमेशा आसान रहते हैं, धीरे-धीरे पेपर लेवल बढ़ता है। तो आप डिफिकल्ट क्वेश्चन को भी लगाइए, जो कि इस किताब को हमने पढ़ा दिया है प्रकाश अवस्थी ऐप में, जो स्पेशल लेक्चर दिए गए बहुत से टॉपिक के, उनको आप बेहतर पढ़िए और सिलेक्शन की ओर बढ़िए। जी हाँ दोस्तों, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और नए हो तो Telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए।